चलो अब नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, ठीक है। दिया हुआ है कि figure shows a network of capacitors where the numbers indicates capacitances in microfarad, ठीक है। The value of capacitance C if the equivalent capacitance between point A and B is to be 1 microfarad, ठीक है। ए और बी के बीच में कह रहा है कि 1 माइक्रोफैराड अगर इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस है तो बताइए सी का वैल्यू क्या है। और ये जो नंबर लिखा है ना वो कैपेसिटेंस है किसमें, माइक्रोफैराड में, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इसके अक्रॉस इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकाल लेते हैं। वो बोल रहा है 1 माइक्रोफैराड, तो 1 माइक्रोफैराड के बराबर कर देंगे। तो ये देख सकते हैं कि ये दोनों सीरीज में, तो 12 और 6 सीरीज में है, तो बारह छः का बहत्तर डिवाइडेड बाई बारह प्लस छः अठारह, तो सेवेंटी टू बाई, देखो यहाँ कर देते हैं, तो 6 और 12 है जो कि किसमें है, सीरीज में है, तो six into twelve by six plus twelve, ठीक है, ये 3, तो ये हो गया 4। तो ये कहने का अर्थ क्या है कि ये 4 हो गया टोटल, और 4 और 4 तो ये 8 हो गया, ठीक है। तो 8 और 1 है, देखो समझ में आया, 6 और 12 के इक्विवेलेंट हो गया 4, 4 और 4, तो चूंकि पैरेलल में है तो 4 और 4 हो जाएगा 8। अब ये 8 और ये 1 ये सीरीज में आ जाएगा, ठीक है। तो फिर से कितना हो जाएगा, तो 8 into one by eight plus one, तो इसका मतलब हो गया एट बाई नाइन। तो कहने का सेंस क्या है कि इसका इक्विवेलेंट हो गया एट बाई नाइन, ठीक है। इसका देखोगे तो ये 2 और 2 4 हो जाएगा, ठीक है। तो ये 4 और 8 ये सीरीज में है, तो इसको करो तो हो जाएगा 4 into eight by four plus eight, तो ये हो गया 3, तो ये हो गया एट बाई थ्री। तो कहने का सेंस क्या है कि इसका इक्विवेलेंट आ गया एट बाई थ्री और इसका इक्विवेलेंट आ गया एट बाई नाइन, और ये वाला जो है वो इस पॉइंट के बीच में है और ये वाला भी है जो कि इस पॉइंट के बीच में है, तो ये दोनों पैरेलल में है, तो इक्विवेलेंट जुट जाएगा। तो कहने का सेंस क्या है कि eight by nine plus eight by three हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ 3 और 3 कर दो, जानबूझ करके कि हम लोग ऐसे कर दे रहे हैं। तो ये हो गया कितना, 24 और 8 32, तो ये हो गया बत्तीस बटा नौ। तो कहने का सेंस क्या है कि इस पॉइंट के बीच में इक्विवेलेंट हो गया थर्टी टू बाई नाइन हो गया, और ये जो इक्विवेलेंट आएगा इसको समेट करके एक बना दो, तो, तो ए से बी के लिए दिस और इसका इक्विवेलेंट वो सीरीज में हो जाएगा, तो सीरीज में हो जाएगा तो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कैसे निकलेगा, तो C one into C two by C one plus C two, ये इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकल जाएगा। और बोल ए और बी के बीच में, और बोल रहा है कि वो किसके बराबर है, 1 माइक्रोफैराड के, तो इसको 1 कर देंगे। सब में माइक्रो लगा हुआ है जी, तो यहाँ पर 1 माइक्रोफैराड था तो माइक्रो हटा दिए, इधर का माइक्रो इधर का माइक्रो खत्म हो जाएगा। तो कहने का सेंस क्या है कि ये वाला कितना हो गया, तो आप देखिए तो ये हो गया थर्टी टू सी बाई नाइन रहने दीजिएगा, इसको नाइन इधर करिएगा तो हो जाएगा thirty two plus nine C. आप समझ रहे होंगे thirty two C by nine है तो नाइन यहाँ वाला तो होगा thirty two plus nine C by nine, nine nine cancel हो जाएगा, तो इतना बच जाएगा, ये हो जाएगा वन। ठीक है, अब अगर आप इससे देखिएगा तो थर्टी टू सी ये बराबर हो जाएगा thirty two plus nine C के, तो इधर आ जाएगा तो हो जाएगा नाइन सी, घट जाएगा, तो नाइन सी घट जाएगा तो पहले टू घटेगा फिर सेवन घटेगा, तो ये आ गया twenty three C equal to thirty two, तो सी का वैल्यू कितना आ गया thirty two by twenty three. ठीक है, तो ये सी का वैल्यू है, सब कुछ माइक्रोफैराड में ही है, तो thirty two by twenty three microfarad हो जाएगा, तो ये वाला हो जाएगा। इसमें कुछ बताना ही नहीं है, दिया हुआ है कि in the given circuit charge Q two on the two microfarad capacitor changes as C is varied from one microfarad to three microfarad. ठीक है, ये बोल क्या रहा है कि इस पर जो चार्ज होगा वो बदलेगा अगर इसको बदलिएगा तो। इसको कहाँ से कहाँ तक बदला गया, वन से थ्री माइक्रोफैराड तक। ठीक है, इसको बदला जा रहा है तो इस पर चार्ज ऑब्वियस बात है कि चेंज होगा, वही दिया हुआ है। कह रहा है कि Q two as a function of C is given properly by, और उसके बाद फिर कह रहा है कि ये डायग्राम में दिया हुआ है। ठीक है, मैंने कहने का सेंस क्या है कि इस पर चार्ज कैलकुलेट करना है इसके फंक्शन में, और उसके बाद क्या करना है, ग्राफ ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले तो इस पर चार्ज आप कैलकुलेट करिए। ठीक है, तो इस पर चार्ज कैलकुलेट करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, समझना तुम कि ये टू है ये वन है, तो टोटल हो गया थ्री। हम लोग क्या करेंगे कि इसके क्रॉस पहले पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेते हैं तो इस पर चार्ज निकल जाएगा। तो क्या करेंगे कि टू और वन कितना हो गया थ्री, तो सी और थ्री माइक्रोफैराड है यहाँ पे। ठीक है, तो ई एम एफ को आप क्या करिएगा कि बांट दीजिएगा, तो ई एम एफ को बांटिएगा तो सीरीज में है तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल बटेगा। तो ये आप समझ गए होंगे कि जो इसके अक्रॉस वोल्टेज निकालेंगे वही इसके अक्रॉस भी वोल्टेज आएगा, तो हम लोग इसके अक्रॉस वोल्टेज निकाल देते हैं वही इसके अक्रॉस भी हो जाएगा। तो वोल्टेज अक्रॉस टू माइक्रोफैराड, तो ये कितना हो जाएगा, तो टोटल वोल्टेज अब बटा टोटल कैपेसिटेंस, तो C plus three microfarad total voltage, यहाँ पर ई एम एफ ई है तो यहाँ पर वोल्टेज होगा ना टोटल ई, तो ई को हम लोग क्या करेंगे, इसको और इसको डिवाइड करके दे देंगे, जो इसका होगा वही इसका होगा। तो टू वाला को कितना मिलेगा, तो टोटल वोल्टेज बटा टोटल कैपेसिटेंस, और निकालना है इसके अक्रॉस वोल्टेज, तो मल्टीप्लाई करेंगे इससे, तो ये आ गया सी, तो इतना हो गया। तो चार्ज ऑन कैपेसिटर टू माइक्रोफैराड, जिसको क्यू टू से रिप्रेजेंट किया है, तो क्यू कितना हो जाएगा, तो सी इंटू we, तो सी हो जाएगा टू माइक्रो, इंटू भी कितना हो गया, तो E C by C plus three micro, इतना आ गया, ठीक है। तो ये देखने के बाद तो आपको सबसे पहले तो ये समझ में आ रहा होगा कि ये वाला एक तरह से बाई हो गया, क्योंकि यहाँ पर क्यू रिप्रेजेंट किया है, ठीक है, और यहाँ पर है जो कि सी किया है, तो ये वाला हो गया बाई और ये वाला क्या हो गया, एक्स हो गया। तो बाई और एक्स में लीनियर रिलेशन तो नहीं है। क्यों नहीं लीनियर रिलेशन है, समझ में आ रहा है, क्योंकि बाई इक्वल टू एक्स ऊपर भी है और एक्स नीचे भी है। तो कहने का सेंस क्या है कि ये लीनियर रिलेशन नहीं है। तो ए बी सी और डी में सी तो नहीं हो सकता है, ये तो तुमको समझ में आ गया होगा। क्यों? क्योंकि ये वाला स्ट्रेट लाइन बता रहा है, आइए डायरेक्ट पता चल रहा है कि इसी को ना किया है बाई, और यहाँ पर से अगर देखो तो ये हो गया टू माइक्रो ई, तो कांस्टेंट हो गया, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ गया x by x plus three micro. एक तरह से इसका ग्राफ तुमको बनाना है, इसके जगह पर एक्स पुट कर दिए, इसके जगह पर बाई पुट कर दिए, तो ये लीनियर नहीं तो एज यूजुअली ही पता चल रहा होगा तुमको, क्योंकि एक्स ऊपर भी है एक्स नीचे भी, तो ये वाला ग्राफ नहीं होगा। अब इस तीनों ग्राफ में देखना है, तो पहले हम लोग पता कर लेते हैं कि इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। देखो यहाँ एक्स है, यहाँ पर एक्स है, तो तुम्हारा दिमाग ये क्लिक करता होगा कि जब भी एक्स और एक्स रहता है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग हम लोगों को देखना रहता है, तो हम लोग क्या करते हैं कि टू माइक्रो ई इसको तो ऐसे रहने देंगे, यहाँ पर क्या करेंगे कि इसका फंक्शन बना लेंगे, तो यहाँ लिखेंगे plus three micro minus three micro, तो एक्स प्लस थ्री माइक्रो, देखो यहाँ पर हम ये बोलना चाह रहे हैं x plus three micro minus three micro, पहले इसे बना लेंगे, ठीक है, और इसको लिख देंगे। ये पढ़ाया ही जाता है मैथ में कि ऐसे कर दी कर देना, और भी तरीका है डिफ्रेंशिएट करके भी कर दे सकते हैं, लेकिन पहले यहाँ देख लो। तो टू माइक्रो ई, और यहाँ पर अगर देखिएगा तो अब इसको इससे करिएगा तो हो जाएगा वन माइनस थ्री माइक्रो, यहाँ से भी किया जा सकता था, ठीक है। तो इससे इसको डिवाइड करिएगा तो हो जाएगा one minus three micro by x plus three micro, ये आ गया। अब ये क्या बता रहा है कि अगर x को आप बढ़ाइएगा तो ये बढ़ेगा, तो ये बढ़ेगा, तो ये घटेगा, और ये घटेगा तो ओवरऑल बढ़ेगा। तो हम लोग क्या देखें कि x के बढ़ाने से y जो है वो बढ़ेगा, समझ में आया ना। X को बढ़ाइएगा तो ये बढ़ेगा, ये बढ़ेगा तो ये वाला घट जाएगा, ये टर्म घटेगा तो ओवरऑल टर्म बढ़ेगा, मतलब y बढ़ेगा। तो x के बढ़ाने से y बढ़ेगा, तो x के बढ़ने से y किसमें बढ़ रहा है, इसमें बढ़ रहा है, इसमें बढ़ रहा है, इसमें तो y घट रहा है, इसका मतलब बी ऑप्शन भी नहीं होगा, ठीक है। अब हम लोगों को किसमें छांटना है, ए में और डी में। तो ए और डी में बस एक ही चीज़ का अंतर है, ये कॉनकेव जो है अपवर्ड है, ये कॉनकेव डाउनवर्ड है। और कॉनकेव अपवर्ड और कॉनकेव डाउनवर्ड देखने का सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है कि आप क्या करिए कि उसका स्लोप निकाल लीजिए। स्लोप के साथ क्या होगा उसको देखते हैं। तो स्लोप हो जाएगा d by by d x, आप यहाँ देख रहे होंगे स्लोप कितना हो जाएगा d by by d x, तो यहाँ बाई लिख देते हैं, ठीक है।
तो d y by d x का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो इसको डिफ्रेंशिएट करिए तो ये टू माइक्रो ई तो बाहर ही रह जाएगा, तो टू माइक्रो ई बाहर रह जाएगा। फिर इसको डिफ्रेंशिएट करिएगा तो इसका हो जाएगा जीरो माइनस, इसको डिफ्रेंशिएट करिएगा तो थ्री माइक्रो आपके हाथ में आ जाएगा, ठीक है। और ये वाला हो जाएगा वन बाई समथिंग, तो वन बाई समथिंग का वैल्यू होता है माइनस वन बाई समथिंग का स्क्वायर, तो एक्स प्लस थ्री माइक्रो का स्क्वायर। और उसके बाद फिर इसको भी डिफ्रेंशिएट करिएगा एक्स के रिस्पेक्ट में तो वन आ जाएगा। ओवरऑल आप समझ रहे होंगे बात। तो यहाँ से कितना आ गया कि ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये हो गया two micro E I into six जो भी है थ्री माइक्रो, तो ये ओवरऑल हो गया कितना six micro square by x plus three micro का स्क्वायर। तो ये क्या बता रहा है, ये वाला क्या है जी, स्लोप है। तो क्या हो रहा है कि जैसे जैसे x बढ़ेगा तो ये टर्म बढ़ेगा तो ओवरऑल घटेगा, मतलब क्या हो गया कि स्लोप डिक्रीज कर रहा है। तो इसमें देखिएगा तो स्लोप तो पहले ऐसे था, ऐसे था, ऐसे था, मैंने ज़्यादा वर्टिकल हो रहा है, स्लोप इसमें बढ़ रहा है और इसमें क्या है ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, तो स्लोप इसमें घट रहा है। तो स्लोप घटता हुआ किससे मैच किया, डी ऑप्शन से मैच किया, तो ये भी गलत हो गया, ये वाला सही हो गया। I hope आप समझ रहे होंगे, ठीक है। और अगर जो उतना भी आपको दिमाग नहीं लगाना है, चलिए इतना दिमाग लगाइए, तरीके बहुत सारा है, मन तरीका बहुत सारा है, यहाँ से भी आप डील कर सकते थे। अगर इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाला में अगर नहीं करना था ना इधर से, तो आप मैंने इस टर्म में अगर नहीं आपको लिखना था तो आप ऐसा कर सकते थे कि इसको नीचे कर लेते, तो नीचे कर लेते तो ये इस टाइप का देखिए चलाता, ये चलाता y equal to two micro E और इसको इधर फेंक देते तो हो जाता one plus three micro by x, इतना हो जाता, ठीक है। और अब आप इसमें क्या देखते कि x को बढ़ाइएगा तो ये वाला घटेगा, ये घटेगा तो ये बढ़ेगा, तो यहाँ से पता चल जाता कि x को जब बढ़ाइएगा तो y बढ़ेगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये दोनों में ही करना रहता, ठीक है। अब जो है इस दोनों में चेक करना रहता कि कौन होगा कौन नहीं होगा, तो एक तो तरीका क्या हो गया कि आप फिर से स्लोप से देख लीजिए, या आप ये भी सोच सकते हैं कि x को इन्फिनिटी की तरफ अगर आप ले जाइएगा तो x infinity होगा तो ये जीरो होगा, इसका मतलब क्या हो गया कि y constant की तरफ जा रहा है, तो x infinity में y constant की तरफ जा रहा है, तो ये तो नहीं बता रहा है क्योंकि ये तो x infinity में y infinity की तरफ जा रहा है, यही बता रहा है कि x constant, x infinity होगा तो y constant की तरफ जाएगा, तब भी इसको आप पकड़ ले सकते थे, ठीक है। तो वही हम बताना चाह रहे थे कि अगर इधर से नहीं जाना था तो आप ऐसे भी जा सकते थे, ठीक है। जिस वे में प्रोसीड करिए, कुछ है नहीं, बस खाली थोड़ा सा मैथ आप जानते रहिएगा तो ये डील हो जाएगा, ठीक है।
दिया हुआ है कि a uniformly charged solid sphere of radius R has potential V naught measured with respect to infinity. ये वाला टर्म नहीं भी देता तब भी हम लोग क्या होता है कि जितना भी पोटेंशियल मेजर करते हैं इन्फिनिटी के रिस्पेक्ट में करते हैं, तो ये बोला या नहीं बोला उसका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो ऑन इट्स सरफेस मतलब बोल रहा है कि सॉलिड स्फीयर के सरफेस पर पोटेंशियल कितना है, we not दिया हुआ है, ठीक है। फिर बोल रहा है कि for this sphere the equipotential surfaces with potentials this, this, this and this have radius R one, R two, R three and R four respectively. तो कोई भी हो, सॉलिड स्फीयर हो या हॉलो स्फीयर हो, इक्विपोटेंशियल सरफेस तो क्या होता है, स्फेरिकल सेल ही होता है, ठीक है। तो वही डाटा दिया हुआ है कि इस, इस रेडियस पर इक्विपोटेंशियल जो सरफेस होगा उसका पोटेंशियल इतना होगा, ठीक है। तो आपको बोल रहा है कि बताओ इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो एक चीज़ तो आप समझ में आ रहा होगा आपको कि अगर ये सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, तो हम लोग को कुछ डाटा याद रहता है कि अगर इस जगह पर पोटेंशियल कितना है, we not जो दिया हुआ है, तो इत-, यहाँ पर जो भी पोटेंशियल होगा उसका थ्री बाई टू टाइम्स यहाँ पर होता है। तो ये समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर potential three by two V naught होगा। तो ये बोल रहा है क्या कि एक इक्विपोटेंशियल सरफेस लिए जिसका पोटेंशियल इतना है और रेडियस कितना है, आर वन है, तो आर वन पर potential three, three by two V naught है, इसका मतलब आर वन इसी के बारे में बात किया है। तो एक डाटा तो आपका क्लियर हो गया होगा कि आर वन का वैल्यू कितना है, जीरो है। ये क्लास में याद करवाया जाता है जी कि यहाँ का जो पोटेंशियल होगा सॉलिड स्फीयर में इसका थ्री बाई टू टाइम्स होगा। तो यहाँ we not दिया है तो सेंटर पर three by two V naught होगा। ये बोल रहा है क्या कि आर वन रेडियस पर है जो कि three V naught by two है, इसका मतलब क्या हो गया कि सेंटर पर जो स्फीयर बना हुआ होगा इसका मतलब रेडियस जीरो होगा। तो ये समझ में आ गया होगा आपको। फिर बोल क्या रहा है कि five V naught by four है, कहाँ पे, are to पे, ठीक है। तो five V naught by four है, तो देखो या बाहर जाओगे तो we not से कम होगा, अंदर में रहोगे तो we not से ज़्यादा होगा। तो five V naught by four, तो five V naught by four जो है वो we not से ज़्यादा ना है जी। इसका मतलब क्या हो गया कि वो वाला जो सेल होगा कहीं ना कहीं हर हालत में इसके अंदर में ही होगा। तो इसका रेडियस हम लोगों को क्या करना है, पता करना है, ठीक है। तो इसका चलो रेडियस पता कर लेते हैं। तो पोटेंशियल का फॉर्मूला तो हम लोग जानते ही हैं कितना होता है। तो V का वैल्यू दे दिया है, वो कितना दिया है, five V naught by four. तो V का वैल्यू हो जाएगा कितना, तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं ना कि Q by two R Q into three R square minus R square. तो यही वाला हम लोगों को पता करना है, इसके बारे में पता करना है। तो समझ में आ रहा है, ये आपको पता होगा कि स्फीयर के अंदर आर दूरी पर पोटेंशियल कितना होता है, तो भी का वैल्यू होता है K Q by two R Q into three R square minus R square, ठीक है। तो इसी में हम आर निकालेंगे तब ना पता चलेगा कि are to का डाटा क्या है। तो यहाँ के लिए क्या होगा, तुम देख सकते हो कि we note यहाँ पर, इसका मतलब के क्यू बाई are का वैल्यू we note है, तो we note को आप क्या करिए, K Q by K Q by R होगा, उसको we note लिखोगे तो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आर स्क्वायर बाकी रह जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो गया देख लो, टू से ये टू कैंसिल हो गया, तो ये हो गया five by two equal to R square को इधर कर दोगे तो हो जाएगा three minus R square by R square, ठीक है। तो इसको इधर कर दोगे तो हो जाएगा R square by R square, उसको उधर फेंकोगे तो three minus five by two, तो टू से हो जाएगा सिक्स, तो ये वाला हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से आर का वैल्यू कितना हो गया, तो इसको इधर फेंक दीजिए आप, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर बाई टू, तो उसको करिएगा तो हो जाएगा आर बाई रूट टू। तो इसका मतलब इतना दूरी पर पोटेंशियल है जो कि कितना होगा, इतना होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि are to जो दिया है वो कितना दिया है, आर बाई रूट टू दिया है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि आर थ्री रेडियस पर पोटेंशियल है three V naught by four, इसका मतलब बाहर के किसी पॉइंट पर होगा, क्योंकि we note से कम है, इसका मतलब क्या हो गया कि बाहर में होगा, तो बाहर में कोई होगा, इसका रेडियस हम लोग मान लेते हैं कि कितना होगा, चलो ना आर थ्री डायरेक्ट लिख ही देते हैं, आर थ्री होगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इस जगह पर इसके कारण पोटेंशियल देखोगे तो हो जाएगा K Q by R three, और ये वाला किसके बराबर दिए हुए है वो, तो three V naught by four के बराबर दिए। हालांकि इसको तुरंत पकड़ा जा सकता है, लेकिन चलो देखते हैं। और हम लोगों को पता है कि we note है जो कि K Q by capital R है, तो ऐसा करते हैं ना कि यहाँ पर आर और यहाँ पे आर लिख देते हैं, ताकि ये जो K Q by capital R बना है ये कैंसिल हो जाए इससे। तो यहाँ से आर थ्री का वैल्यू इसको इधर करिएगा, इसको इधर करिएगा, तो ये फोर आर बाई थ्री हो गया। हालांकि इसको बिना पेन चलाए भी पकड़ा जा सकता था कि इसके बाद तो क्या होता है कि आर के, आर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल से भी होता है, तो यहाँ पर we note है और यहाँ पर कितना है तो three V naught by four है, तो इसको इधर फेंक दो, तो एक तरह से V naught by four by three है, तो इसका मतलब R four by three times हो गया। तो यहाँ से भी डायरेक्ट पकड़ा जा सकता था कि फोर बाई थ्री टाइम्स होगा, लेकिन खैर चलो ऐसा हो गया। और फिर एक क्या बोल रहा है कि we note by four है, तो इसका मतलब वो भी कुछ ना कुछ रेडियस होगा।
स्फेरिकल सेल का, ठीक है। तो इसका हम बोल देते हैं आर फोर, तो ये हो जाएगा K Q by R four, ये किसके बराबर हो जाएगा we not by four के। ये सबको बिना पेन चलाए भी बनाया जा सकता था, तो हम क्या किए कि जानबूझ करके आर लिख दे रहे हैं, क्योंकि के क्यू बाई are जो होगा ना वो डायरेक्ट देखो इससे कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि के क्यू बाई are का वैल्यू we not है। तो यहाँ से आ जाएगा कितना आर फोर, इसको इधर करना इसको इधर करना, तो ये फोर are हो गया, ठीक है। तो इतना तो, तो क्यों ऐसा किए हैं, क्योंकि हमको आर में रिलेशन लाना है, तो पहले आर का डाटा तो पता कर ले कि क्या है। अब देखो क्या है, आर वन का वैल्यू जीरो है, आर वन का वैल्यू जीरो है और are to जो है वो कम है R four minus R three से, तो R four minus R three, चलो यहाँ देखते हैं, पहला ऑप्शन को चेक करते हैं। तो R four minus R three, तो ये कितना हो जाएगा देखो तो, तो four R minus four R by three, तो ये हो जाएगा four R minus four R by three, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस फोर, तो ये कितना हो जाएगा एट आर बाई थ्री। तो R four minus R three है जो एट आर बाई थ्री है, तो ये हो गया एट आर बाई थ्री, और are to का वैल्यू है जो आर बाई रूट टू है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आर ये वाला देखो ना आर से बड़ा है, आर बाई रूट टू है जो कि कितना है आर से कम है, तो ये वाला कंडीशन मैच कर गया, इसका मतलब पहला ऑप्शन क्या हो गया सही हो गया, ठीक है। चलो दूसरा ऑप्शन में क्या बोल रहा है कि टू आर लेस देन है आर फोर से, तो टू are, तो आर फोर का वैल्यू है फोर are, तो आर फोर का वैल्यू हो गया फोर are, तो उससे तो ऑब्वियस सी बात है कि कम है क्या टू are, तो इसका मतलब ये भी मैच कर गया, तो ये भी सही हो गया। हालांकि देखो JEE MAIN में केवल सिंगल चॉइस रहता है जो कि क्या होता है, और यहाँ पर दो दो दिख गया तो दिख गया तो आपको बताना ही पड़ेगा। चलो और आगे देखते हैं, R one equal to zero, तो R one equal to zero, C भी देखो मैच कर जा रहा है, तो आर वन का वैल्यू जीरो हो गया and R two greater than R four minus R three, तो ये वाला जब सही हो गया तो ये वाला तो ऑब्वियस सी बात है कि गलत होगा, उसको चेक नहीं करना होता, डायरेक्ट पता चल रहा है कि ये वाला, क्योंकि यहाँ are to less than इतना है, यहाँ are to greater than इतना, तो ये चेक कर लिए, तो इसको चेक करने की जरूरत नहीं, तो डी सी गलत हो गया। चलो डी ऑप्शन देखते हैं, R one not equal to zero, ये भी गलत हो गया, तो आपको ए और बी दोनों आंसर हो गया, ठीक है। तो इतना लंबा नहीं है, अगर दिमाग चलाएगा तो ये सब जल्दी निकाल लेगा, ठीक है। तो I hope आप समझ रहे होंगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया हुआ a long cylindrical shell carries positive surface charge sigma in the upper half and negative surface charge minus sigma in the lower half, ठीक है। एक्चुअली चार्ज दिया है, देना चाहिए सरफेस चार्ज डेंसिटी, तो अपर हाफ में सब में प्लस सिग्मा दिया है, नीचे वाला में माइनस सिग्मा दिया है। करा है कि the electric field lines around the cylinder Will look like figure given in. तो ये सिलेंडर है, ठीक है, तो ये सिलेंडर होगा जिसमें ऊपर में है जो कि प्लस सिग्मा दिया हुआ है, नीचे में माइनस सिग्मा दिया है। तो बोल रहा है कौन लाइन ऑफ फोर्स सही है। तो लाइन ऑफ फोर्स के केस में दो चीज पढ़ाया जाता है जी। एक पढ़ाया जाता है कि आपको क्या करे, लाइन ऑफ फोर्स दे दे तब इंटेंसिटी बोले, तो टेंजेंशियल वाला से देख लेते हैं। और एक क्या होता है कि चार्ज दे दे और लाइन ऑफ फोर्स ही पूछे। दो, एक लाइन ऑफ फोर्स दे करके के इलेक्ट्रिक फील्ड या चार्ज के बारे में पूछता है, और एक होता है कि चार्ज ही दे करके के लाइन ऑफ फोर्स के बारे में पूछता है। तो इसमें यह कौन सा केस है कि चार्ज दे करके लाइन ऑफ फोर्स के बारे में पूछ रहा है। तो इस केस में हम आपको क्या बताए थे कि अलग-अलग पॉइंट पर आप क्या करिएगा कि चार्ज के हेल्प से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालिएगा और देखिएगा कि क्या लाइन ऑफ फोर्स के हिसाब से भी वही आ रहा है। अगर दोनों मैच कर जाएगा तो उसके सही होने का चांस है। हम ये नहीं बोल रहे कि वही सही होगा, क्योंकि वो तो बहुत जगह देखने के बाद ना होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन छांटते चल जाएंगे। क्या, जब भी आपको चार्ज के कारण लाइन ऑफ फोर्स देखना हो तो हम लोग क्या करेंगे, चार्ज के कारण किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे और लाइन ऑफ फोर्स के हिसाब से भी इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे। दोनों मैच कर जाएगा तो वो ऑप्शन के रहने का चांस है, अगर मैच नहीं किया तो वो ऑप्शन का रहने का चांस नहीं है। तो इसमें ऑप्शन छांट करके ही बनाया जाता है, ये अब आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो चलो हम लोग ऑप्शन छांटते जाएंगे। तो यहाँ लिख दे रहे हैं। तो दिया हुआ क्या है कि इसका लाइन ऑफ फोर्स क्या ऐसा हो सकता है, तो हम लोग एक पॉइंट यहाँ पर पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो एक पॉइंट यहाँ पर पकड़ लोगे तो पॉजिटिव के कारण तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा और निगेटिव के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा। फिर समझना, अगर इस पॉइंट को पकड़ते हो तुम किसी भी पॉइंट को पकड़ सकते थे, अभी पार्टिकुलरली इसको पकड़े तो इस पॉइंट को पकड़ोगे तो पॉजिटिव के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा, निगेटिव के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा, इसका मतलब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा। क्या यहाँ पर जो लाइन ऑफ फोर्स है उसका टेंजेंशियल इधर है? नहीं, क्योंकि उसका टेंजेंशियल तो इधर है। तो चार्ज के व्यू से निकाले तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, और लाइन ऑफ फोर्स के व्यू से निकाल रहे हैं तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, जो कि गलत है। तो इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया, तो ये वाला कट जाएगा। चलिए ये वाला देखेंगे तो इसको तो देख कर भी आदमी बोल दे सकता है कि ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लाइन ऑफ फोर्स का प्रॉपर्टी होता है, देखो यहाँ पर तुम देखोगे तो यहाँ पर टेंजेंट ऐसा है, यहाँ पर यहाँ पर इसके व्यू से देखोगे तो टेंजेंट ऐसा है, मतलब इसी पॉइंट पर इसके व्यू से टेंजेंट ऐसा है और इसके व्यू से टेंजेंट ऐसा है, तो किसी भी पॉइंट पर दो टेंजेंट नहीं हो सकता, ये हम आपको पढ़ाए थे, ठीक है। या इसको शॉर्ट फॉर्म में ये सिखा दिए थे हम कि लाइन ऑफ फोर्स कहीं भी सडन चेंज नहीं ले सकता है, वो स्मूथली चेंज लेगा। तो यहाँ पर नहीं लग रहा है कि सडन चेंज लिया, ये ऐसे है ये ऐसे है, तो यहाँ सडन चेंज है, यहाँ देखो शार्प एज बन गया, तो ये तो बिना देखे ही बता सकते हो कि ये गलत है, तो ये वाला गलत हो गया, ठीक है। चलो अभी इसको देखते हैं, तो इस पॉइंट पर अगर देखोगे तो पॉजिटिव के कारण इधर है, निगेटिव के कारण इधर है, तो नेट इधर होगा इंटेंसिटी, और लाइन ऑफ फोर्स भी बोल रहा है कि नेट इधर होगा। तो हम ये नहीं बोल रहे कि ये सही ही होगा, लेकिन इसके सही होने का चांस है, तभी इसको रहने देते हैं। फिर यहाँ पर तुम देखोगे तो पॉजिटिव के कारण इधर है, निगेटिव के कारण इधर है, तो नेट इधर है, और इसके हिसाब से बता रहा है कि नेट इधर है। इसका समझ में आया? चार्ज के व्यू से देखे तो नेट इंटेंसिटी इधर आया, और लाइन ऑफ फोर्स के हिसाब से देखे तो इधर आया, तो दोनों नहीं मैच करा, इसका मतलब ये गलत हो गया, तो ये वाला गलत हो गया। तो जब ये, ये, ये गलत हो गया तब एक ही ऑप्शन बचा है, इसका मतलब यही सही होगा। ठीक है, तुम किसी और पॉइंट को भी पकड़ करके बना सकते थे, जैसे कि अगर कोई इस पॉइंट के बारे में सोचेगा तो पॉजिटिव के कारण उधर होगा, निगेटिव के कारण इधर होगा, और इस दोनों में ये चार्ज नज़दीक है तो नेट इधर होगा इंटेंसिटी, और लाइन ऑफ फोर्स भी बोल रहा है कि नेट इधर होगा, इसका मतलब इसके सही होने का चांस है। तो वैसे ही करके देखेंगे तो देखो ना, यहाँ पर रखोगे तो इसके कारण भी इधर आएगा और लाइन ऑफ फोर्स के भी हिसाब से आएगा। तो अगर इस पॉइंट को पकड़ोगे तो चारों के होने का चांस है, तो चारों के होने का चांस है तो कोई दूसरा पॉइंट को पकड़ेंगे, तब तुम क्या करते कि शायद इस पॉइंट को पकड़ते या इस पॉइंट को पकड़ते। तो अगर एक जगह किसी पॉइंट को पकड़ो और चारों के व्यू से देखो, अगर जो ऑप्शन छट रहा है तो, तो सवाल बन गया, और अगर ऑप्शन नहीं छट रहा है तो फिर कोई बात नहीं, कुछ जितना ऑप्शन छटेगा उसको छाटेंगे, बाकी दूसरे पॉइंट को पकड़ेंगे, तीसरे पॉइंट को पकड़ेंगे और उसको डील करेंगे। तो I hope clear होगा। क्लास में इस ढंग का बहुत सारा क्वेश्चन लाइन ऑफ फोर्स पर कराया जाता है, दोनों टाइप, लाइन ऑफ फोर्स दे दे तब चार्ज के बारे में पूछे, या चार्ज दे दे तब लाइन ऑफ फोर्स के बारे में पूछे। ठीक है, तो लाइन ऑफ फोर्स दे कर, चार्ज दे कर करके लाइन ऑफ फोर्स यहाँ पूछ रहा है, तो उस टाइप वाला को बताया था ना ऑप्शन छाट के बनाना है, तो ऑप्शन छाट करके बनाए, तो इसका ऑप्शन सी हो गया। ठीक है, चलो दिया हुआ है कि a thin disc of radius B equal to two R has a concentric hole of radius A in it, see figure. अच्छा, कह रहा है कि ये डिस्क जो है थिन डिस्क है, डिस्क है तो इसका रेडियस टू ए था, जिसमें से एक होल बना दिया गया है ए रेडियस का। जैसे ही आप होल के बारे में समझोगे तो आपको कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि हम लोग क्या करेंगे कि इसमें जो भी चार्ज डेंसिटी होगा, अभी दिया हुआ होगा कहीं पर, नहीं भी दिया होगा तो मान लेंगे। तो यहाँ पर अगर इस पर प्लस सिग्मा होगा तो यहाँ पर होल वाले में हम लोग क्या करेंगे, प्लस सिग्मा और माइनस सिग्मा दोनों देखेंगे। ठीक है, आप प्लस सिग्मा वाला को पूरे में देख लेंगे और माइनस सिग्मा वाला को यहाँ देख लेंगे, और दोनों कारण नेट इफेक्ट निकाल देंगे, चल आएगा। ये सब हम लोग देखते ही दिमाग में क्लिक करने लगता है। फिर बोल रहा है it carries uniform charge density, uniform surface charge sigma on it, माने इस पर सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा होगा। कह रहा है कि if the electric field on its axis at a distance h, h very very less than a है, ठीक है, from its centre is given as C H, then value of C is. अच्छा, बोल रहा है कि इसके सेंटर से एच हाइट पर, एच हाइट बहुत कम है, ठीक है, ये यहाँ दिया हुआ है, तो एच हाइट पर इंटेंसिटी जो है वो इतना है, तो क्या करना है कि सी का वैल्यू बताना है। तो हम लोगों को ओवरऑल करना क्या है कि इस डिस्क के कारण, ये एकदम नया सवाल नहीं जी, एकदम देखा हुआ टाइप का सवाल है ये, क्या कि हम लोग क्या करेंगे कि इस डिस्क के कारण इसके सेंटर से एच दूरी पर, एच बहुत छोटा है, अभी हम ऐसे दिखाए हैं, ठीक है, इसके सेंटर से एच हाइट पर इंटेंसिटी निकाल लेंगे, ठीक है, इस पर चार्ज डेंसिटी सिग्मा दिया हुआ है, और जो आएगा उसको बराबर कर देंगे सी एच के, तो ऑब्वियस सी बात है कि सी का वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके केस में आपको बताया गया है ना कि हम लोग क्या करेंगे कि इसको भी प्लस सिग्मा से और माइनस सिग्मा से क्या कर देंगे, भर देंगे, और प्लस सिग्मा इसका वाला और इसका वाला दोनों को एक देखेंगे तो एक बड़ा सा डिस्क दिखेगा और एक छोटा सा डिस्क दिखेगा, तो आपको दो दिखेगा। एक दिखेगा आपको क्या, तो एक दिखेगा आपको बड़ा सा डिस्क जिसका चार्ज डेंसिटी कितना है, प्लस सिग्मा है, ठीक है, और रेडियस कितना है इसका, तो टू ए है। और एक दिखेगा आपको एक छोटा सा डिस्क जिसका रेडियस जो होगा वो ए होगा और इस पर चार्ज डेंसिटी कितना होगा, माइनस सिग्मा होगा। ये इस ढंग का क्वेश्चन बहुत सारा हम लोग किए हुए रहते हैं, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि बहुत अज-, अजूबा चीज़ है। तो यहाँ से एच हाइट पर निकालेंगे तो हम लोग पूरे डिस्क के कारण निकाल लेंगे यहाँ पर, और छोटा वाला कारण निकाल लेंगे। तो देखो पूरे के कारण करोगे तो प्लस के कारण इधर होगा, तो इस डायरेक्शन में इंटेंसिटी होगा टू ए वाले के कारण, ठीक है, और माइनस वाला कारण देखोगे तो इधर होगा, तो इस डायरेक्शन में होगा ए वाले के कारण, ठीक है। तो हम लोग मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे और घटा देंगे। तो ई का वैल्यू हम लोग जानते हैं कि ई का वैल्यू सेंटर से एच दूरी पर, हम लोग पढ़ते हैं सेंटर से एक्स दूरी पर, कितना पढ़ते हैं, sigma by two epsilon naught into one minus x by under root R square plus x square. तो एक्स यहाँ पर एच है तो इसको लिख देंगे h by under root R square. तो इसका बड़ा वाला करंट पहले हम लोग निकाल रहे हैं जी, तो बड़ा वाला करंट कितना हो जाएगा, आर स्क्वायर के जगह पर क्या करेंगे, टू ए का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा four A square plus H square, ठीक है। इतना आ गया बड़े वाले डिस्क के कारण इस डायरेक्शन में इतना, और छोटे वाले कारण इधर होगा तो नेट के लिए हम लोग यहाँ माइनस लगाते हैं उधर और इधर, तो उधर पॉजिटिव ले लिए तो दिस माइनस दिस, तो ओवरऑल इतना उधर होगा, ठीक है। तो किसके बराबर होगा, तो इसके कारण देखोगे तो यहाँ भी चार्ज डेंसिटी है जो कि माइनस सिग्मा है, हम लोग मैग्नीट्यूड वाइज कर रहे हैं, तो हो जाएगा sigma by two epsilon naught one minus, और यहाँ से भी एच हाइट पर है तो एक्स के जगह पर एच पुट करेंगे by under root R square plus H square, तो आर स्क्वायर हो गया A square plus H square, ठीक है, ऐसा। अब इसी को डील कर लेना है, तो यहाँ से क्या होगा, sigma by two epsilon naught common कर लीजिएगा आप। तो sigma by two epsilon naught जैसे कम कॉमन करिएगा तो दिस माइनस दिस और ये, तो ये समझ में आ रहा होगा कि इसमें से ये वाला कैंसिल हो जाएगा और इसका माइनस प्लस बन जाएगा, तो ये हो जाएगा H by under root A square plus H square, और ये वाला हो जाएगा H by under root four A square plus H square. इसमें कुछ है नहीं, अब इसको क्या कर देंगे, sigma by two epsilon naught, अब देखो एच को बाहर खींच लेंगे तो यहाँ एच हो गया। अब यहाँ पर से बच गया वन बाई इतना, आ इसमें क्वेश्चन में ही दिया है कि एच बहुत छोटा है ए से, तो, तो एच स्क्वायर और छोटा हो जाएगा ए स्क्वायर से, तो ये नेगलेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा वन बाई ए। और उसी ढंग से यहाँ भी कि एच बहुत छोटा है ए से, तो, तो एच स्क्वायर बहुत छोटा हो और बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा फोर ए स्क्वायर से, तो ये नेगलेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा टू ए। ठीक है, तो समझ गए होंगे। सिग्मा एच बाई यहाँ पर से कितना हो जाएगा देखो तो, तो टू टू, तो यहाँ से कर लोगे तो वन बाई टू ए हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा फोर एप्सिलॉन नॉट ए। तो हम लोग जो इंटेंसिटी निकाले वो इतना होगा उस डायरेक्शन में, और ये बोल रहा है कि ये बराबर है किसके, सी एच के। तो अगर जो ये बराबर है सी एच के, तो एच से एच कैंसिल हो गया, तो सी का वैल्यू हो गया sigma by four epsilon naught A. Sigma by four epsilon naught A है, हाँ है ये वाला, तो यही वाला हो जाएगा। इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि दिमाग लगाना था या कुछ, हम लोग पहले ही जानते हैं कि कुछ काट करके निकालता है तो वहाँ भर दो और किस ढंग से प्रोसीड करना है वो सब तो हम लोग देखे हुए रहते हैं। ठीक है, दिया हुआ है कि shown in the figure are two point charges plus Q and minus Q inside the cavity of a spherical shell. ठीक है, एक स्फेरिकल शेल है जिसके कैविटी में माइनस क्यू और प्लस क्यू है जो कि रखा गया है। बोल रहा है कि the charges are kept near the surface of the cavity on opposite sides of the centre of the shell. ये बोल दिया है कि चार्ज जो है ना वो सेंटर के अपोजिट साइड में, माने एक इधर है तो एक इधर है। अगर ये नहीं दिखाता तो हम लोग किधरों मान सकते थे सेंटर के अपोजिट, तो एक इधर मानते थे एक इधर। अगर सरफेस के नज़दीक है तो सरफेस के नज़दीकी भी है, सरफेस के नज़दीकी भी है। ठीक है, दोनों सिमेट्रिकली मतलब है, सेंटर से जितना ये इधर होगा उतना ही वो उधर होगा, ये कहानी करा। If sigma one is the surface charge on the inner surface and Q1 net charge on it, and sigma two the surface charge on the outer surface and Q two net charge on it. माने बोल रहा है कि इस दोनों के कारण यहाँ पर जो चार्ज डेंसिटी डेवलप होगा इंड्यूस्ड वाला, उसका चार्ज डेंसिटी का बोला गया है कि सिग्मा वन है, और इस पर total charge Q one induce हुआ है। अब बाहर वाले पर चार्ज डेंसिटी जो इंड्यूस हुआ है वो सिग्मा टू है, और बाहर वाला पर जो टोटल चार्ज इंड्यूस हुआ है वो क्यू टू है। ठीक है, ये वो बोला है, तो आपको बताना है कि कौन सही होगा। समझिएगा, कुछ है नहीं इसमें। मेटल रहता था तो और हल्का हो जाता, ठीक है, क्योंकि मेटल में यहाँ पर जीरो है तो यहाँ पर कुछ इंड्यूस नहीं होता, और उसके हिसाब से फिर देखा जाता। यहाँ पर मेटल नहीं है तो आप ये नहीं बता सकते हैं कि कितना इंड्यूस होगा। एक बात तुम समझना, पहले सुनो, उसके बाद हम लोग उसको डील करते हैं। अगर ये सेल है, ठीक है, चलो यहाँ पर ऐसा कर देते हैं, ऐसा, तो अगर यहाँ पर कितना है, प्लस क्यू है, तो अगर ये मेटल रहेगा तब तो आप श्योर शॉट हैं। अगर यहाँ प्लस क्यू है तो आप एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि यहाँ पर माइनस क्यू जनरेट होगा और बाहर में प्लस क्यू जनरेट होगा, ये आप श्योर शॉट है। लेकिन अगर जो ये मेटल नहीं है, जैसे कि यहाँ दिया हुआ है, मेटालिक नहीं बोला है, तो अगर ये मेटल नहीं है तो इस प्लस क्यू के कारण यहाँ पर कितना जनरेट होगा ये आप बता नहीं सकते, ठीक है। उसके लिए क्या होता है कि इसको कुछ सिमेट्रिक जगह पर रहता तो इंटेंसिटी की हेल्प से हम लोग देख सकते थे, लेकिन कहीं और सेंटर को छोड़ के कहीं रख देगा तो आप एग्जैक्टली नहीं बता सकते हैं कि इसके कारण कितना इंड्यूस होगा, ये आप नहीं बता सकते, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस पर चार्ज डेंसिटी कितना होगा उसको जानने के लिए ये तो श्योर शॉट ना है कि सेंटर से जितना ये इधर है उतना ही ये इधर है, मतलब सरफेस के रिस्पेक्ट में ये चार्ज और ये चार्ज सिमेट्रिक है, और जब सिमेट्रिक है तो ये नहीं पता है कि ये कितना इंड्यूस करेगा, ये नहीं पता है कि कितना इंड्यूस करेगा, लेकिन अगर ये प्लस क्यू है तो जितना यहाँ माइनस का इंड्यूस करेगा ये माइनस क्यू वाला उ-, उसी ढंग से प्लस वाला इंड्यूस करेगा। समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं? लेकिन ये प्लस वाला यहां पर क्या करेगा कि ज्यादा माइनस करेगा, यहां पर कम माइनस करेगा, और ये माइनस वाला क्या करेगा कि यहाँ ज्यादा प्लस करेगा और यहाँ पर कम माइनस करेगा। तो ये तुमको समझ में आ रहा होगा कि इसके कारण यहाँ ज्यादा माइनस होगा और इसके कारण यहाँ पर कम प्लस होगा, ठीक है। और यहां पर देखोगे तो इसके कारण ज्यादा प्लस होगा और इसके कारण यहां पर कम माइनस होगा। तो ये तो समझ में आ गया होगा कि यहां पर surface charge density net zero नहीं होगा, लेकिन जितना ये इंड्यूस करेगा माइनस क्यू वाला पूरे में पॉजिटिव चार्ज, उतना ही ये प्लस वाला भी पूरे में माइनस इंड्यूस करेगा और नेट जीरो होगा। तो ये हम बोल सकते हैं कि स-, अंदर वाले सरफेस पर सब जगह पर चार्ज डेंसिटी जीरो नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर नेट चार्ज जीरो होगा, ये फिक्स है, समझना है। चलो एक बार और हम बोल देते हैं, हालांकि वहीं बोल दिए हैं कि एक सेल है, ठीक है, जो भी है। तो कहने का सेंस क्या है कि यहां पर आप क्यू रखिएगा, प्लस क्यू, और यहां पर जो है वो माइनस क्यू आप रखे हुए हैं, ठीक है। इससे जितना ये दूरी पर है उतना ही ये दूरी पर है, माने सरफेस से जितना ये दूरी पर है सरफेस से ये भी उतना ही दूरी पर है। तो ये प्लस वाला जो है सरफेस के नज़दीक में ज़्यादा माइनस इंड्यूस करेगा, और जैसे जैसे दूर होगा क्या होगा, कम होता जाएगा, और सबसे दूर पर कम निगेटिव करेगा इंड्यूस, ठीक है। ये पॉजिटिव है तो निगेटिव वाला इंड्यूस करेगा, और ये माइनस वाला जो है इस सरफेस के नज़दीक में है तो यहाँ पर क्या करेगा कि प्लस ज़्यादा इंड्यूस करेगा, और जैसे जैसे दूर होगा तो प्लस क्या होगा, प्लस क्या होगा, कम इंड्यूस होगा। तो ये समझ में आ रहा होगा कि जी सिमेट्रिसिटी से, क्योंकि सरफेस से जितना ये दूर है उतना ही ये भी दूर है, तो पॉजिटिव वाला जितना इंड्यूस करेगा निगेटिव वाला उतना ही इंड्यूस करेगा। माने अगर ये पॉजिटिव वाला plus sorry minus Q dash induce करता है तो ये निगेटिव वाला ओवरऑल में प्लस क्यू डैश ही इंड्यूस करेगा, मतलब ओवरऑल क्यू नेट जो होगा इंड्यूस्ड वाला ये कितना हो जाएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि दोनों सिमेट्रिक है, तो जैसा ये प्रॉपर्टी करेगा वैसा ही ये प्रॉपर्टी करेगा, तो नेट चार्ज है जो कि अंदर में जीरो इंड्यूस होगा। अब ये भी समझ गए हो कि अगर नेट अंदर इस सरफेस पर नेट जीरो है, इसका मतलब इधर से चार्ज नहीं आया है, तो ये समझ में आ रहा होगा कि बाहर में भी इंड्यूस्ड चार्ज जीरो होगा, तो ये वाला जीरो होगा। अब बाहर में इंड्यूस्ड चार्ज जीरो है, और चार्ज तो कहने का सेंस क्या है कि चार्ज डेंसिटी भी नहीं होगा। ये आप समझ रहे होंगे, ये क्लास में मेटल वाला में भी पूरा डिस्कस किया जाता है, ठीक है, और नॉन मेटल में भी किया जाता है। तो ये समझ में आया क्या बोल रहे हैं, ये प्लस क्यू जितना इंड्यूस करेगा माइनस, ये माइनस वाला उतना ही प्लस इंड्यूस करेगा। उसका रीजन है कि दोनों सिमेट्रिक है, तो अंदर में नेट चार्ज जीरो हो गया, और अंदर में नेट चार्ज जीरो होगा मतलब बाहर से नहीं आया, तो इसका मतलब बाहर में नेट चार्ज जीरो हो गया। और जब बाहर में इंडक्शन ही नहीं हुआ है तो बाहर में क्या होगा, सिग्मा टू दिया है बाहर वाला को, हाँ, तो इसका मतलब सिग्मा टू भी जीरो है। तो ये हम लोग श्योर शॉट हो गए कि ये हम लोग श्योर शॉट हो गए कि बाहर में चार्ज भी जीरो है, सिग्मा भी जीरो है, और अंदर में चार्ज जीरो है। सिग्मा क्यों नहीं जीरो है? क्योंकि ये माइनस वाला यहाँ ज़्यादा प्लस इंड्यूस करेगा और ये प्लस वाला यहाँ पर क्या करेगा, ज़्यादा माइनस इंड्यूस करेगा, तो हर जगह पर सिग्मा जीरो नहीं होगा। जैसे कि इधर देखोगे तो यहाँ पर क्या है, माइनस ज़्यादा है प्लस कम है, तो यहाँ निगेटिव चार्ज डेंसिटी होगा, ठीक है। और यहाँ पर देखोगे तो यहाँ प्लस है ज़्यादा माइनस कम है तो पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी होगा। तो चार्ज डेंसिटी अलग अलग जगह पर अलग अलग होगा, वो जीरो नहीं होगा। तो कहने का अर्थ है कि अंदर में चार्ज डेंसिटी जीरो नहीं होगा, केवल क्या होगा, नेट चार्ज जीरो होगा, और बाहर में दोनों जीरो होगा। ये जिससे मैच करता है देख लो। तो ये बोल रहा है कि अंदर में जीरो सिग्मा नहीं है, सही बात है, क्यू भी जीरो के बराबर नहीं है, गलत हो गया, तो ये गलत हो गया। अंदर में चार्ज डेंसिटी जीरो नहीं है, ये सच बात है। अंदर में चार्ज जीरो है, ये भी सच बात है। सिग्मा टू जीरो नहीं है, ये गलत हो गया, ठीक है। और ये वाला क्या बोल रहा है, सिग्मा वन जीरो नहीं है, चार्ज जीरो है, सिग्मा टू जीरो है, चार्ज जीरो है, मैच कर गया, इसका मतलब सी ऑप्शन होगा। ये वाला क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ सिग्मा वन ही जीरो बोल रहा है, तो ये वाला नहीं होगा, इसका मतलब सी ऑप्शन होगा। तो अगर थ्योरी पढ़े होंगे तो हम अगर थ्योरी पढ़े होंगे तो आपको लगा होगा कि ज़्यादा यहाँ समझाया गया है, अगर थ्योरी नहीं पढ़े होंगे तो थोड़ा सा दिक्कत लग सकता है, हम यही बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन सब कुछ एक्सप्लेन क्लास में ही कर दिया जाता है, तो I hope आप समझ गए होंगे कि क्या है, ठीक है। देखो दिया हुआ है कि a wire of length L equal to twenty centimetre is bent into a semi circular arc, ठीक है। इसका लेंथ जो होगा वो ट्वेंटी सेंटीमीटर दिया हुआ, करा if the two equal halves of the arc were each to be uniformly charged with charges plus minus Q, ठीक है। आज यहाँ पर क्या है कि मैग्नीट्यूड दिया है ten to power three epsilon naught coulomb, ठीक है, वेयर एप्सिलॉन नॉट परमिटिविटी है यूनिट में, ठीक है, और free space. The net electric field at the centre O of the semi circular arc would be, तो कहने का सेंस क्या है कि इस पर भी दे दिया है आपको चार्ज इतना प्लस में, और इस पर भी दे दिया है चार्ज इतना ही माइनस में, ठीक है। तो आपको बोल रहा है कि सेंटर पर इंटेंसिटी क्या होगा, ये पहले ही बता दिया गया कि इस आर्क के कारण, इस आर्क के कारण कैलकुलेट करिएगा, डील करिएगा, इस तरह का क्वेश्चन बहुत सारा हम लोग देख चुके हैं। तो कहने का सेंस क्या है कि यहाँ पर दिया हुआ है क्या, यहाँ पे दिया हुआ है प्लस और यहाँ दिया हुआ है माइनस। तो हम लोग क्या करेंगे कि पहले इसके कारण निकालेंगे। जब इसके कारण निकालिएगा तो पहले ही बता दिया गया है कि आर्क के कारण जो चार्ज, सॉरी आर्क के कारण जो इंटेंसिटी होता है वो एंगल बाइसेक्टर के अलोंग होता है। तो ये पॉजिटिव है तो इसके कारण इधर होगा, तो इस डायरेक्शन में होगा इंटेंसिटी, ये आप समझ रहे होंगे, ठीक है। और माइनस तो ये, ये भी आर्क है तो एंगल बाइसेक्टर, तो ये समझ रहे होंगे ये पैंतालीस डिग्री है, तो एंगल बाइसेक्टर, तो इसका भी एंगल बाइसेक्टर क्या होगा, कुछ ऐसा होगा जो यहाँ से पैंतालीस डिग्री बना रहा होगा। और चूंकि ये निगेटिव है तो इधर होगा, पॉजिटिव के कारण एंगल बाइसेक्टर के अलोंग ही होगा और इधर होगा, निगेटिव के कारण एंगल बाइसेक्टर के अलोंग होगा और इधर होगा। तो कहने का सेंस है कि इस डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है।
इस डायरेक्शन में ऐसे हो जाएगा ई माइनस के कारण। तो ये तो समझ में आ रहा होगा। आ देखो चूंकि चार्ज इस पर जितना है उतना ही इस पर है, आ, दूरी भी उतना है, तो सिमेट्रिसिटी से ये तुम समझ गए होगे, एंगल भी उतना ही है, तो इस सिमेट्रिसिटी से ये समझ गए हो कि जितना ये होगा उतना ही ये होगा, ठीक है। और ये वाला भी एंगल 45 डिग्री है, तो समझ रहे होगे ये 45 है तो ये भी 45 है, तो इस दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा सिमेट्रिसिटी से, वो कैलकुलेट भी करके दिखाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन सिमेट्रिसिटी समझ रहे हो कि जितना इसके कारण होगा उतना ही इसके कारण भी होगा, ठीक है। तो ये दोनों बराबर है, वो एंगल 90 डिग्री है, तो ये भी आप समझ गए होंगे कि इस दोनों का नेट जो होगा वो रूट टू ई प्लस या रूट टू ई माइनस के बराबर होगा इस डायरेक्शन में। तो इस डायरेक्शन में है तो सबसे पहले तो क्या हो गया कि ये दोनों ऑप्शन छट गया, केवल आई कैप वाला ही बचा, ठीक है। और इंटेंसिटी कितना होगा, तो ई नेट जो होगा वो बराबर होगा किसके, रूट टू और इसके कारण ई प्लस या इसके कारण ई माइनस जो निकालो, तो इसके कारण क्या होगा, तो हम लोग को फॉर्मूला पहले ही या, याद रहता है कि टू के lambda by R sine theta by two, तो यहाँ हो गया टू के का वैल्यू हो गया nine into ten to power nine, ठीक है। तो टू के लैम्डा, तो लैम्डा हो जाएगा क्यू, अब बटा ये वाला लेंथ, तो क्यू कितना दिया हुआ है, तो क्यू दिया हुआ है ten to the power three epsilon naught, तो टू के लैम्डा, तो लैम्डा हो जाएगा क्यू, अब बटा आर, तो आर हो जाएगा कितना, तो इसका लेंथ दिया है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो ये a wire of length L equal to twenty centimetre, ठीक है। तो टू के लैम्डा, तो लैम्डा कितना हो जाएगा क्यू बटा एल, तो यहीं पर लिख दे रहे हैं, ठीक है। तो एल का वैल्यू हो जाएगा टेन सेंटीमीटर, मैंने जीरो पॉइंट वन मीटर, तो हो गया टू के लैम्डा बाई are. तो आर का वैल्यू क्या होगा कि कैलकुलेट आपको करना पड़ेगा, तो ये आर कितना होगा, तो ये लेंथ मालूम ना है जी, तो आर थीटा का वैल्यू एल होता है, ठीक है। तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा एल, तो एल तो है टेन सेंटीमीटर, माने zero point one by theta, तो थीटा ये वाला एंगल कितना है पाई बाई टू, तो ये ऊपर जाएगा तो zero point two by pi हो जाएगा, ठीक है। तो आर का वैल्यू पुट कर दीजिएगा zero point two by pi, ये कैलकुलेशन है, कुछ है नहीं। इतना साइन थीटा बाई टू, तो साइन पैंतालीस डिग्री हो जाएगा, तो वन बाई रूट टू, ये वाला इसके कारण निकाल रहे हो तो पूरा थीटा हो गया और उसका बाई टू करोगे तो पैंतालीस, तो इतना आ जाएगा। इसी को डील कर लीजिएगा, चल आएगा। चलिए करते हैं। देखो रूट टू तो ये रूट टू कैंसिल हो जाएगा, ये तो तुम देख रहे होगे। और यहाँ से देखोगे तो अरे करो कैसे भी करो ना यार, तो चलो पहले लिख देते हैं। इसको करोगे तो डिवाइडेड बाई टेन हो जाएगा, ठीक है, वन बाई टेन हो जाएगा। तो यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा, और ये समझ में आ रहा होगा कि ये टेन पाई ऊपर जाएगा, तो टेन जो ऊपर जाएगा एक बार में करेंगे तो गड़बड़ा जाएगा। तो ये हो गया ten to the power twelve, और ये ऊपर जाएगा तो टेन टू the power thirteen, और इसका वाला भी है जो कि टेन ऊपर जाएगा, ठीक है, तो हो जाएगा ten to the power fourteen, और ये वाला पाई तो गया ही है, और एप्सिलॉन not है, और ये वाला भी नाइन यहाँ पर होगा, ठीक है, बस इतना ही है, यही वाला वैल्यू होगा। अब इसको कर लीजिएगा आप, तो ten to the power fourteen इसको लिख सकते हैं one by four pi epsilon naught का वैल्यू के हिसाब से डायरेक्ट लिख देते हैं, ठीक है। तो one by four pi epsilon naught ये था nine into ten to the power nine, तो पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू हो जाएगा one by four, pi epsilon naught का वैल्यू डायरेक्ट लिख देते हैं कितना, one by thirty six into ten to the power nine into nine, तो नौ से ये चार बार में हो गया। वहाँ भी आसान हो सकता था लेकिन वो लेंदी हो गया, ten to the power five हो गया, ठीक है। तो इसको क्या करिएगा, किस टर्म में दिया है वो, टेन टू the power three में दिया है, तो इसको ten to power three into ten to power two कर दिया, तो यहाँ से पच्चीस से कैंसिल हो जाएगा, तो twenty five into ten to the power three, और पहले ही से जान रहे हैं कि इस डायरेक्शन में है तो आई कैप में होगा, तो twenty five into ten to power three I cap है, ये खाली एक लेंदी कर दिया है और क्या, तो ये वाला इतना होगा। यहाँ पर थोड़ा सा बच सकते थे, one by four pi epsilon naught का डाटा अगर नहीं पुट करते ना तो क्या होता कि कट जाता, जैसे कि यहाँ पर ऐसे किए ना, इसको डायरेक्ट ऐसे लिखा जा सकता था कि ई नेट का वैल्यू कितना हो जाता, तो ये बराबर हो जाता इस दोनों इधर, तो ये हो जाता रूट टू और ई प्लस, तो इसके कारण जो निकाले हैं तो उसका वैल्यू हो जाता, पहले लिख देते टू के, तो के का वैल्यू खोल दो one by four pi epsilon naught, तो टू के लैम्डा, तो लैम्डा हो जाता क्यू बटा एल, तो टू के लैम्डा बाई are, चलो यहाँ ऐसे लिखते हैं साइन थीटा बाई टू, तो ये इतना हो जाता, तो इससे ये कैंसिल हो जाता, ठीक है, और टू से टू को चलो कैंसिल करते हैं, ऐसा हो जाता, तो यहाँ से कितना बचता क्यू, तो क्यू का वैल्यू तो हमको मालूम है ten to the power three epsilon naught by two pi epsilon naught, L है और आर है, तो यहाँ पर से हम लोग कैलकुलेट करते थे आर का वैल्यू कितना हो जाता है यहाँ पर से देखो तो, तो zero point two by pi हो जाता, तो आर का लिख देते हम लोग जीरो पॉइंट टू और बाई पाई था तो यहाँ ऊपर कर देते हैं इसे, तो देखो ये वाला कट जाता डायरेक्ट, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाता, ये टेन हो जाता, ठीक है। और एल का वैल्यू है जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट वन वाला यहाँ करते तो ऊपर जाता, तो ये भी कैंसिल होकर के यहाँ टेन आ जाता, तो यहाँ से चार से ये ट्वेंटी फाइव हो जाता। देखो twenty five into ten to the power three हो गया। ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में ये थोड़ी नहीं पता रहता है कि वो वाला आ जाएगा, तो जैसे भी करिएगा कुछ है नहीं, बस इसमें सु-, एकदम क्लास में ही ये बोल दिया जाता है जी कि आर का है तो दिमाग नहीं लगाना है, एंगल बाइसेक्टर के तरफ ही होगा, अगर यूनिफॉर्मली चार्ज्ड है तो पॉजिटिव होगा तो उससे दूर होगा, निगेटिव है तो उसके तरफ होगा, और उसका रिजल्टेंट ले लीजिएगा। इसमें कुछ ऐसा था नहीं कि बहुत मतलब अच्छा क्वेश्चन इसको बोला जाए, एकदम एज यूजुअल क्वेश्चन था, तो बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। दिया हुआ है कि an electric field E vector equal to thirty I cap plus thirty J cap, मतलब कांस्टेंट है, ठीक है, exist in a region of space if the potential at the origin is taken to be zero then potential at x equal to two metre y equal to two metre is. तो चूंकि इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट है तो पोटेंशियल डिफरेंस आपको निकालना है, तो ये बराबर हो जाएगा किसके, minus E vector dot delta R vector के, ठीक है। तो इसको हम लोग लिख देते हैं we to जिस पॉइंट पर निकालना है माइनस भी कहाँ पर दिया हुआ, ओरिजिन पर दिया हुआ है, तो इसको भी नोट कर देते हैं, ठीक है। तो ये बराबर हो जाएगा माइनस ई वेक्टर, तो ई वेक्टर हो गया thirty I cap plus thirty J cap dot R vector, delta R vector, तो डेल्टा आर वेक्टर होगा R final minus R initial, तो फाइनल वाला कितना है, तो ये हो जाएगा two I cap plus two J cap, ठीक है, माइनस इनिशियल वाला जीरो है, तो ये वाला ऐसे हो गया zero I cap plus zero J cap बोल सकते हैं। तो आपको बोल रहा है कि यहाँ पे ओरिजिन पर क्या माना गया, जीरो माना गया, तो ये we to minus zero हो जाएगा, इसको कर लीजिएगा आप माइनस, तो ये वाला देख लीजिएगा तो हो जाएगा सिक्सटी, और ये देख लीजिएगा तो ये भी हो जाएगा सिक्सटी, ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ से we to का वैल्यू कितना हो गया, माइनस वन ट्वेंटी, तो माइनस वन ट्वेंटी ये वाला। अगर ये वाला वेरिएबल रहता तो क्या करते, इंटीग्रेट करके बनाते, ये भी इंटीग्रेट करके बन जाएगा, लेकिन चूंकि कांस्टेंट है तो विदाउट इंटीग्रेशन भी बन जाएगा, ठीक है।
दिया हुआ है कि in figure is shown a system of four capacitors connected across a ten volt battery. इस फिगर में चार कैपेसिटर कनेक्टेड है इस बैटरी के थ्रू, ठीक है। फिर बोल रहा है कि charge that will flow from switch S when it is closed is, इसको जब क्लोज करिएगा तो कितना चार्ज फ्लो होगा। ये टाइप पढ़ाया हुआ है जी। टाइप में क्या बताया जाता है कि चार्ज फ्लो होगा जब कनेक्शन होगा, तो ये एक टाइप ही होता है क्वेश्चन का जो पढ़ा दिया जाता है। ये टू माइक्रोफेराड है, ये थ्री माइक्रोफेराड है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो दिया हुआ है ये वाला हो गया टू माइक्रोफेराड और ये हो जाएगा थ्री माइक्रोफेराड, ठीक है। और ये वाला जो है इसको कनेक्ट करेंगे हम लोग, ये भी एस दिया हुआ यहाँ पे है जो कि टेन वोल्ट, समझ आ रहा है। ये वाला बी बोला है, ये वाला ए बोला है। तो कह रहा है जब इसको कनेक्ट करिएगा तो कितना चार्ज फ्लो होगा। तो ये एक टाइप ही आपको पढ़ाया जाता है कि जब तक कनेक्शन, इसमें क्या किया जाता है कि पहले हम लोग इस जगह पर इस जगह पर नेट चार्ज निकाल लेंगे कितना है, और कनेक्शन के बाद निकालेंगे कि नेट चार्ज कितना है। तो जो भी यहाँ पर आया होगा वो इससे फ्लो करके ही आया होगा। ये आपको थ्योरी में ही पढ़ा दिया जाता है। क्या कभी भी बोलेगा ना कि वायर को ऐसे कनेक्ट कर दिए, ठीक है, या यहाँ से लेकर के यहाँ पर कर दिए, तो बताइए कितना चार्ज है जो कि उससे फ्लो होगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि जब नहीं कनेक्ट किए हुए हैं तब इस पोर्शन में या इस पोर्शन में इस, इस प्लेट पर और इस प्लेट पर टोटल चार्ज देख लीजिए, और कनेक्ट कर करके दो इस प्लेट पर और इस प्लेट पर टोटल चार्ज देखिए, या इस प्लेट और इस प्लेट पर देखिएगा, जो भी हवा में रहेगा उसके बारे में बात कर रहे हैं। ये थ्योरी ही क्लास में बता दिया जाता है, ठीक है। तो जब तक कनेक्शन नहीं है तब तक तो देखिए कि जो भी चार्ज इस पर प्लस में रहेगा, यहाँ समझिएगा यहाँ प्लस रहेगा क्यू वन, तो यहाँ माइनस क्यू वन होगा, ये कनेक्शन नहीं है तो, तो यहाँ पर जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस क्यू वन, ये माइनस क्यू वन, ये कहानी चलेगा। तो आप समझ गए हो कि इस पर और इस पर मिलाकर करके नेट जीरो होगा, ठीक है। तो इस पोर्शन पर बिफोर कनेक्शन क्यू नेट कितना था, तो जीरो था। इस दोनों प्लेट को मिलाकर करके देखिए ना, चार्ज जब जाएगा तो यहाँ प्लस क्यू वन, तो यहाँ माइनस क्यू वन, इधर जाने का रास्ता तो है नहीं, तो यहाँ प्लस क्यू वन, यहाँ माइनस क्यू वन, तो हर हालत में ये जीरो होगा, ठीक है। अब जब आप इसको कनेक्ट कर दीजिएगा तो जैसे ही आप कनेक्ट करिएगा, तो चलिए हम यहाँ पर एक दूसरा डायग्राम बनाते हैं, ठीक है।
तो कनेक्शन के बाद आपको ऐसा मिलेगा, ये कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। और ये वाला है जो कि बैटरी ऐसे लगा हुआ है, ये टेन वोल्ट है, ये वाला थ्री माइक्रोफैराड है, ये टू माइक्रोफैराड है, ये थ्री माइक्रोफैराड है, ये टू माइक्रोफैराड है, ऐसा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि जैसे ही कनेक्ट किए तभी इस दोनों पर निकालिए। तो पहले तो इस प्लेट पर इस प्लेट पर नेट जीरो था, जैसे ही आप कनेक्ट करिएगा तो अभी इस प्लेट पर इस प्लेट पर जोड़ करके देखिएगा तो जो भी यहाँ पर आएगा वो तो हवा से तो बह के आएगा नहीं, ऑब्वियस सी बात है कि इसी से फ्लो हुआ होगा। आप समझ रहे होंगे, थ्योरी पढ़ा दिया गया। तो अब ओवरऑल हमारा काम क्या हुआ, काम क्या रह गया कि इस पर और इस पर चार्ज निकालना। तो इसको तो बड़ा आसानी से आप डील कर सकते हैं कि ये दोनों पैरेलल हो गया है, तो ये फाइव है यहाँ पर, ये भी फाइव है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये दस वोल्ट वाला फाइव और फाइव में बटेगा इक्वली, तो इसके अक्रॉस पाँच हो जाएगा, इसके अक्रॉस पाँच हो जाएगा। ये दोनों कैपेसिटेंस बराबर हो गया, तो, तो ये टेन वाला को बराबर बराबर लेगा, तो यहाँ भी पाँच होगा, यहाँ भी पाँच, तो इसके अक्रॉस पाँच होगा, तो इसके अक्रॉस पाँच हो गया। जब इसके अक्रॉस पाँच वोल्ट है तो इसका मतलब इस पर चार्ज जो होगा वो टेन माइक्रोकूलम होगा, और ऐसे गया है तो यहाँ पर प्लस क्यू टू होगा, यहाँ माइनस क्यू टू होगा, और इसके कारण यहाँ माइनस में है तो ये प्लस होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस क्यू थ्री और यहाँ माइनस क्यू थ्री। अभी दोनों पर बराबर रहेगा ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि यहाँ से जाएगा तो कुछ इधर और इधर भी ना होगा, वो आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो इस पर क्यू टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो क्यू टू का वैल्यू इस पर तो फाइव आ गया है, ये दस वाला था जो, तो ये पाँच और पाँच था बराबर था, तो क्या होगा वोल्टेज भी बराबर बटेगा, तो पाँच और पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू हो जाएगा सी टू माइक्रो इंटू इसके अक्रॉस पाँच वोल्ट है, चलो लिखिए देते हैं, इसके अक्रॉस भी पाँच वोल्ट है, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन माइक्रो कूलम, और यहाँ पर भी इसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा कितना, तो पाँच दिया पंद्रह माइक्रो कूलम। तो यहाँ पर है ये वाला हो गया प्लस टेन, तो ये माइनस टेन, तो माइनस टेन माइक्रो कूलम यहाँ पर है plus ten, plus fifteen micro coulomb. इसका मतलब इस पर अब जो नेट देखिएगा तो इस पर नेट कितना हो गया प्लस फाइव माइक्रो कूलम, आप ये समझ रहे होंगे, ठीक है, प्लस फाइव माइक्रो कूलम हो गया। तो पहले यहाँ पर था कितना जीरो, और अब इस दोनों प्लेट को मिला करके कितना हो गया फाइव माइक्रो कूलम। इसका मतलब इधर से ही गया, क्योंकि यहाँ पर तो इससे ऐसे और ऐसे नहीं ना जा सकता है जी, ये इंडिपेंडेंट है, ये आपको दिख रहा होगा, थ्योरी में पढ़ा चुके हैं, कितना बोले इसलिए ज़्यादा बोल भी नहीं रहे। तो इस डायरेक्शन से कितना जाएगा, तो प्लस फाइव माइक्रोकुलोम ही इधर जाएगा, या इधर बोलोगे तो माइनस फाइव माइक्रोकुलोम, जो भी बोल सकते हो। तो five microcoulomb from B to A, अच्छा इसका नाम है ए, इसका नाम है बी, तो शुरू में जीरो था, अब बाद में ये दोनों पर प्लस फाइव माइक्रोकुलोम है, ठीक है। इसका मतलब इधर से प्लस गया या इधर से माइनस, जो बोलो, तो five microcoulomb B to A गया, ठीक है। तो five microcoulomb B to A ये सही है, five microcoulomb A to B ये गलत है, ठीक है। इसको कोई ऐसे भी बोल सकता था जी, माइनस फाइव इधर से फाइव गया तो इधर माना जाएगा माइनस फाइव गया, तो बोला जाएगा minus five microcoulomb A to B, तो माइनस का चर्चा नहीं किया, प्लस का ही किया है, तो इधर से ही होगा। ये एकदम कॉपी में करवाया हुआ रहता है, ठीक है, डाटा नहीं टाइप, तो आप समझ गए होंगे कैसे डील होगा। दिया हुआ है कि a parallel plate capacitor is made of two circular plates separated by a distance of five millimetre and with a dielectric of dielectric constant 2.2 between them, ठीक है। करा when the electric field in the dielectric is this, the charge density of the positive plate will be. तो इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया है, ठीक है, और डाइलेक्ट्रिक के अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड आपको दे दिया है और डिस्टेंस भी दे दिया है, डाइलेक्ट्रिक वाला भी वो दे दिया है, ठीक है। तो आपको क्या पूछ रहा है, चार्ज डेंसिटी पूछ रहा है। तो हम लोग तो पहले ही से जानते हैं कि ई का वैल्यू जो होता है ये इसको Q by कितना लिखते हैं, A epsilon naught epsilon R या के, जो भी बोलिए, या तो ऐसे लिखते हैं, ठीक है, या फिर इसी को सिग्मा बोल देते हैं, तो ई का वैल्यू हो जाता है sigma by epsilon naught epsilon R, ये वाला हम लोग पढ़े हुए रहते हैं, ठीक है। तो आपको ई का वैल्यू दे दिया है तो सिग्मा के बारे में पूछ रहा है तो इसी का यूज करते हैं, इसमें कुछ दिमाग ही नहीं लगाना है, सीधे फॉर्मूला पुट कर दीजिए। तो ई का वैल्यू दिया हुआ है three into ten to the power four, ये बराबर हो जाएगा सिग्मा बाई एप्साइनल not, तो एप्साइनल not का वैल्यू हो जाएगा एट पॉइंट, और कुछ डाटा नहीं ना दिया है, नहीं, और कुछ डाटा नहीं दिया है, ठीक है। तो eight point eight five into ten to the power minus twelve, ठीक है, ये वाला हो गया एप्साइनल not, और आर का माने एप्साइनल आर हो गया या डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो बोलिए, इसका वैल्यू दिया है टू पॉइंट टू। तो यहाँ से सिग्मा का वैल्यू जो होगा उसको इधर फेंक दीजिए, तो इसको इधर कर दीजिएगा तो हो जाएगा six point six into eight point eight five, ये वाला हो गया six point six into eight point eight five, ये वाला जाएगा तो हो जाएगा ten to the power minus एट, यही वाला हो जाएगा। तो ten to power minus seven के टर्म में दिया है, ठीक है। तो ten to power minus seven करिएगा तो इसका इधर चल जाएगा ten to power minus one, तो ये वाला हो जाएगा eight point eight five into zero point six six into ten to the power minus seven. I hope आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा क्या, ये आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये इसका हाफ के आसपास, मैंने फोर के आसपास होगा। अच्छा दोनों है तो फिर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो करिए ना, इसको करिए मल्टीप्लाई, तो छः पच्चीस तीस के जीरो बाकी तीन, अड़तालीस तीन इक्यावन के एक बाकी पाँच, आठ का अड़तालीस और पाँच तिरपन, तो ये इतना हो गया, तो ये भी इतना ही हो जाएगा, zero one four eight five, ठीक है, दो दो चार इतना, तो ये कितना हो गया फाइव पॉइंट एट फोर, इसका मतलब ये सिक्स वाला हो गया, तो six into ten to the power minus seven, ठीक है, कूलम पर मीटर स्क्वायर। चूँकि सब ऐसा यूनिट में यूज किया था, ऐसा यूनिट में, तो इसमें कुछ था नहीं, आपको पता है। अगर जो पोटेंशियल डिफरेंस देता तो we by D वाला हम लोग यूज करते, ठीक है। तो क्लियर हो गया होगा, इसमें कुछ था नहीं। दिया हुआ है assume that an electric field E vector equal to thirty x square i cap, अच्छा वेरिएबल है, ठीक है, exist in space, then the potential difference V A minus V naught, where V naught is the potential at the origin and V A the potential at x equal to two meter is. इसमें कुछ दिमाग ही नहीं लगाना है, समझ आ रहा है कि नहीं। वेरिएबल दिया है, सीधे इंटीग्रेट होगा, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा, V A minus V naught, ये बराबर होगा integration minus integration E vector, तो ई वेक्टर हो गया thirty x square i cap, तो ये वाला हो जाएगा डी एक्स, एक है तो केवल डी एक्स से हो जाएगा, कहाँ से कहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ तक, तो we not है जो कि क्या है, यहाँ पे है जीरो और कहाँ तक टू, तो ये जीरो वाला में ये वाला हो गया, टू वाला में ये वाला हो गया, तो ये हो गया V A minus V naught, ये बराबर हो जाएगा माइनस थर्टी और एक्स स्क्वायर का हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री, तो एक्स क्यूब बाई थ्री में इसको पुट करोगे, ठीक है, तो एट आई ये जीरो, तो सीधे हो जाएगा एट बाई थ्री, तो तीन से हो गया दस बार में, तो यहाँ से V A minus V naught ये बराबर हो जाएगा माइनस एट्टी के, ठीक है, तो माइनस एट्टी हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कुछ था नहीं, तो क्या बतावे।
दिया हुआ है two capacitor C one and C two are charge to one twenty volt and two hundred volt respectively, ठीक है। It is found that by connecting them together the potential on each one can be made to zero. अच्छा, तो पोटेंशियल जीरो गई तो सीधे कनेक्शन वाला हो गया जी, तो एक का प्लस वाला दूसरा का माइनस वाला आप कनेक्ट करिएगा, ठीक है, तो कॉमन पोटेंशियल निकलेगा। तो भी कॉमन कितना हो जाएगा, क्यू टोटल बटा सी टोटल, यह ना हो जाएगा जी। तो अब कह रहा है कि भी कॉमन जीरो है, इसका मतलब क्यू टोटल जीरो है। अरे तो अब तुम जानते हो कि भी कॉमन जो होगा वो बराबर होगा Q total by C total के, ठीक है। तो ये वाला बोल रहा है कि जीरो होगा, इसका मतलब ये वाला जीरो होगा, क्यू टोटल जीरो तभी होगा जब एक का पॉजिटिव दूसरा का नेगेटिव वाला से कनेक्ट कर दिया होगा, ठीक है। तो साइन उल्टा होगा, मैग्नीट्यूड बराबर होगा, तो इस पर चार्ज कितना हो जाएगा, तो सी वन पर को किया है कितना से वन ट्वेंटी, तो वन ट्वेंटी सी वन का भाई बराबर हो जाएगा किसके, two hundred by C two के। तो इससे कैंसिल हो गया, चार से तीन बार में और चार से पाँच बार में, तो थ्री सी वन बराबर हो जाएगा फाइव सी टू के। ऐसा कुछ है ही नहीं, थ्री सी वन बराबर हो जाएगा फाइव सी टू के, ठीक है। ये कनेक्टिंग वाला ही टाइप है, तो ये हो गया। दिया हुआ है two charges each equal to Q are kept at x equal to minus A and x equal to A on the x axis, ठीक है। A particle of mass m and charge Q naught equal to Q by two is placed at the origin, ठीक है। If charge Q naught is given a small displacement by, ठीक है, जो बहुत छोटा है ए से, along the y axis, the net force acting on the particle is proportional to. ये बोल क्या रहा है कि एक्स एक्सिस पर ये ओरिजिन होगा, तो x इक्वल टू ए पर, मतलब यहाँ से ए दूरी पर क्यू चार्ज रखा गया है और माइनस ए पर भी, ठीक है, कितना रखा गया है, क्यू ही चार्ज रखा गया। माने कहने का अर्थ क्या है कि इससे ए दूरी पर भी क्यू चार्ज रखा गया और इससे ए दूरी पर भी क्यू चार्ज रखा गया, ये बोल रहा है, ठीक है। और कह रहा है कि एक पार्टिकल है जिसका मास एम है, चार्ज क्यू बाई टू है, जिसको कि रखा गया था ओरिजिन पर, तो यहाँ पर एक चार्ज था जो कि ये ओरिजिन है, ठीक है, यहाँ पे रखा गया है और क्यू बाई टू है इसका चार्ज। कह रहा है if charge Q naught is, Q naught इसी को बोला है, if charge, ये इसी को बोल रहा है क्यू नॉट, ठीक है, क्यू नॉट इज डिस्प्लेस्ड, माने स्मॉल डिस्प्लेसमेंट बाई है जो कि दिया गया है बाई, बाई एक्सिस के तरफ, तो ये वाला जो है ये एक्स एक्सिस है ऐसे, ठीक है, तो ये वाला होगा क्या, बाई एक्सिस है, तो इसके अलोंग डिस्प्लेसमेंट दिया गया इसको, ठीक है, छोटा सा डिस्प्लेसमेंट दिया गया जिसको बाई बोल रहे हैं, ये वाला बहुत कम है इसके रिस्पेक्ट में। तो आपको बोल रहा है कि इस पर नेट फोर्स बताइए जो लगेगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा। इसको बनाने का दो तरीका है। एक तरीका तो क्या है कि इसके कारण इस पर फोर्स, जब इसको लिख दोगे क्यू बाई टू तो इसके कारण इधर लगेगा, इसके कारण इधर लगेगा, फिर एंगल निकाल कर करके उस दोनों का रिजल्टेंट लो और उसके बाद अप्रोक्सीमेशन मारो, एक मेथड ये होगा, ठीक है। लेकिन तुमको हम क्लास में ही ये बताए हैं कि जब दो चार्ज बराबर रहे, जब दो चार्ज क्या रहे, बराबर रहे और उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर कहीं भी रखे, नज़दीक रखे चाहे दूर रखे, तो ये वाला रिंग का प्रॉपर्टी फॉलो करता है। तो ऐसा प्रतीत होगा कि ये दोनों चार्ज क्या है, रिंग पर रखा हुआ, उसके बाद फॉर्मूला लगा दो। ये तुमको हम बता चुके हैं, उसका बहुत सारा एप्लीकेशन पढ़ाया जाता है, जिसे कि पूछ देगा कि इस दोनों के कारण इस चार्ज को कहाँ पर रखें कि फोर्स मैक्सिमम हो, समझ आ रहा है। इस ढंग का बहुत सारा सवाल होता है, equilibrium, stable equilibrium, unstable equilibrium, ये सब का बात जब किया जाता है तो हम तुमको पहले ही बताए थे कि दो चार्ज रहेगा, देखो यहाँ भी यूज हो गया ना, दो चार्ज रहेगा आइडेंटिकल, तो उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर चार्ज को कहीं भी रखोगे तो ये दोनों के कारण इंटेंसिटी निकालना रहेगा, तो डिट्टो रिंग वाला लगेगा, ठीक है, जहां पर क्यू का वैल्यू हो जाएगा टू क्यू और रेडियस हो जाएगा किसके बराबर, ए के बराबर। तो इस पर फोर्स देखना, तो ये तो समझ गए होगे कि इसके कारण अगर यहाँ पर तुम क्यू बाई टू रख दो तो इसके कारण इधर लगेगा, इसके कारण इधर लगेगा, तो नेट तो इधर लगेगा। तो ये समझ में आया कि बाई को डिस्प्लेस किया, फोर्स उधर ही लगा, ठीक है। और एफ का वैल्यू कितना के बराबर हो जाएगा, तो इस पर जो फोर्स लगेगा तो इसका चार्ज और इस दोनों कारण इंटेंसिटी आई, इंटेंसिटी तो डिटो रिंग टाइप का हो जाएगा, तो हो जाएगा कितना, के क्यू के जगह पर इतना हो जाएगा, तो के क्यू एक्स, एक्स के जगह पर हो जाएगा बाई। तो फॉर्मूला पढ़ते हैं, K Q X by R square plus X square, तो यहाँ हो जाएगा इतना पर पावर थ्री बाई टू, यही वाला फोर्स हो जाएगा और उस डायरेक्शन में ही होगा। तो यहाँ पर सब समझ गए होंगे, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो K Q square by by, इसको तो अप्रोक्सीमेशन में हम लोग कुछ नहीं कर सकते क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में बाई बहुत छोटा है, तो ए स्क्वायर के रिस्पेक्ट में ये नेगलेक्ट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A to the power three, A square cut जाएगा तो इतना हो जाएगा। तो यहाँ से क्या पता चल गया, फोर्स प्रोपोर्शनल हो गया किसके, बाई के। समझ में आ रहा है कि नहीं? और उधर है तो फोर्स प्रोपोर्शनल हो जाएगा बाई के, और उधर ही है तो माइनस वाला नहीं होगा, प्लस वाला, क्योंकि जिधर तुम डिस्प्लेस करोगे उधर ही, अगर तुम माइनस की तरफ डिस्प्लेस करते तो इधर तो, तो जिधर डिस्प्लेस करिएगा उधर ही लगेगा, तो प्लस वाला के साथ होगा, तो ये वाला होगा। तो ये बनाने के लिए बाकी आपको रिजल्ट भी याद रहता है कि अगर दो आइडेंटिकल चार्ज है और उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर किसी अपोजिट को रखते हैं और कम दूरी पर रखते हैं तो एसएचएम करता है। तो अपोजिट वाला पर रखते हैं तो एसएचएम करता है, माने फोर्स का प्रोपोर्शनल होता है, फोर्स जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है एक्स के या बाई के, तो यहाँ पर बाई पर कर रहे हैं तो फोर्स प्रोपोर्शनल हो जाएगा बाई के। अपोजिट रहता है तो एसएचएम करता है, यहाँ अपोजिट नहीं है तो एसएचएम वाला नहीं लगेगा, उसके उल्टा वाला लगेगा। तो बिना पेन उठाए भी बता सकता था उस रिजल्ट से कि ये वाला हो जाएगा, ठीक है। ऐसे हम लोग इतना किए, और करना है तो, तो फिर लंबा चौड़ा है कि एंगल निकालो, फोर्स निकालो, कंपोनेंट तोड़ो, बहुत सारा नौटंकी है, ठीक है। तो इसको बिना पेन चलाए भी बना सकता है बच्चा, अगर क्लास में वो टाइप ध्यान आपको होगा तो, और बाकी ऐसे भी कर सकता है, ठीक है। दिया हुआ है a line charge Q is uniformly distributed over a long rod A B of length L as shown in the figure. The electric potential at the point O lying at a distance L from the end A is. तो इस पर है जो कि यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो यहाँ से एल दूरी पर, तो इसको इंटीग्रेट करके बनाया जाता है, जो क्लास में बताया भी जाता है, ठीक है। और एक फॉर्मूला भी बनाया जाता है, तो हम लोग डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देंगे। एक्चुअली इंटीग्रेशन से ही आया है तो हम लोग डायरेक्ट वही वाला फॉर्मूला लगा देंगे। तो हम लोग क्या पढ़ते हैं कि इस पर जो है, ठीक है, क्यू चार्ज दिया है या चार्ज डेंसिटी लैम्डा है, जो भी है, तो इसका लेंथ जो है वो मान लेते हैं एल है, हम लोग जो क्लास में पढ़े हैं। तो एक एंड से एक्स दूरी पर इंटेंसिटी और पोटेंशियल का फॉर्मूला हम लोग पढ़ते हैं। तो पोटेंशियल का फॉर्मूला कितना पढ़ते थे, K lambda L N X plus L by X, ये वाला हम लोग पढ़ते थे। तो यही वाला डायरेक्ट लगा देंगे, ठीक है। ये आया कहाँ से है, तो इंटीग्रेशन से आया है। और इंटेंसिटी का फॉर्मूला कितना पढ़ते हैं, तो के क्यू बाई एक इंड से दूरी एक्स है और दूसरे से एल प्लस एक्स है, ऐसे करके हम लोग याद रखते थे, ठीक है। तो के क्यू बाई इतना, ये इंटेंसिटी यहाँ पर हो जाएगा रड के कारण, और पोटेंशियल इतना हो जाएगा। दिमाग नहीं लगाना, ये रट लेना। और इंटीग्रेट करके बताया गया था कि यहाँ से एक्स जा करके डी एक्स पोर्शन लेते हैं, उसके कारण निकालते हैं, इंटीग्रेट करते हैं एक्स से एल प्लस एक्स तक। तो यहाँ से हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट मैंने दिया है तो के को खोल देंगे तो one by four pi epsilon naught हो जाएगा, लैम्डा तो लैम्डा की जगह पर हो जाएगा क्यू बाई एल, ठीक है। एल को कैपिटल एल से रिप्रेजेंट किया है, तो चलिए कैपिटल एल से रिप्रेजेंट करते हैं। L N X plus L, तो ये एक्स का जगह पर वहाँ पर कितना दिया हुआ है, एल दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा एल, ये भी एल, तो ये हो जाएगा टू एल, अब बाई ये वाला भी एल, ये कैंसिल हो गया, तो हो गया Q by Four pi epsilon naught L L N two, ठीक है। तो Q by four pi epsilon naught L L N two, ये पहला ही ऑप्शन देखो मैच कर गया, ठीक है। तो यही वाला होगा। और इसको देखो तुम याद रखना, ठीक है, इंटीग्रेट करके क्लास में बता दिया जाता है कि एक्स जाके डी एक्स लेते हैं, इसके चार्ज के कारण यहाँ निकालते हैं, इंटीग्रेट करते हैं यहाँ से यहाँ तक में, ठीक है। इंटेंसिटी कहता तो ये वाला लगा देते हैं, ठीक है। तो I hope कुछ इसमें है नहीं, दिया हुआ है। A charge Q is uniformly distributed over the surface of non conducting disc of radius R, ठीक है। एक डिस्क है जिसका रेडियस are है, उस पर क्यू यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है जो नॉन कंडक्टिंग है। The disc rotates about an axis perpendicular to its plane and passing through its center with an angular velocity omega. Disc जो है वो सेंटर से, डिस्क के सेंटर से एक एक्सिस पास हो रहा है परपेंडिकुलरली और वो घूम रहा है ओमेगा से। करा as a result of this rotation a magnetic field of induction B is obtained at the centre of disc. इतना तुम पढ़े होगे तुमको दिमाग क्लिक कर गया होगा, टाइप जो क्लास में बताया गया है कि डिस्क है उसको रोटेट कर दिया, तो वहाँ से दो तीन सवाल होता है। एक तो होता है क्या कि सेंटर पर बताओ मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, और एक सवाल और होता है कि मैग्नेटिक मोमेंट बताओ उस डिस्क का कितना होगा। तो मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का दो तरीका बताए होंगे, वो इंटीग्रेट करके और एक M by L equal to Q by two M, ये सब बता दिया जाता है, ठीक है। तो क्लिक कर गया होगा कि वो मैग्नेटिक फील्ड वाला टाइप है। If we keep both the amount of charge placed on the disc and its angular velocity to be constant and var-, and vary the radius of the disc, then the variation of the magnetic induction at the center of disc will be represented by the graph. अच्छा, बी और आर के बीच में ग्राफ पूछ रहा है, हमको ग्राफ से नहीं मतलब है, हम क्या करेंगे बी और आर के बीच में रिलेशन लिखेंगे इंटीग्रेट कर करके, और उसके बाद फिर क्या करेंगे ग्राफ बना देंगे। तो ये सब क्लास में करवाया जा चुका है जी, ठीक है, यहाँ पर भी कर दे रहे हैं। तो इस डिस्क पर है जो कि चार्ज दे दिया गया है कि यूनिफॉर्मली दिया गया, ठीक है। इस पर चार्ज क्यू है और इसका रेडियस जो है वो आर है दिया हुआ, ठीक है। तो इस जगह पर अगर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, आर जा कर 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 करके और डी आर थिकनेस का लेंगे, ठीक है। इसको आर को हम लोग यहाँ लिख दे रहे हैं आर है। तो इसका यहाँ पर जो चार्ज होगा तो इसके घूमने के कारण हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड निकाल देंगे, ठीक है, और उसको इंटीग्रेट कर देंगे तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड निकल जाएगा। तो इस चार्ज के कारण, तो इस पर चार्ज कितना होगा बताइए, तो डी क्यू का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो two pi R D R, two pi R into D R, ये वाला क्या हो गया, एरिया हो गया, इंटू सिग्मा, तो सिग्मा का वैल्यू हो जाएगा Q by pi R square, यही वाला हो जाएगा।
ठीक है, तो इतना चार्ज है जो कि यहाँ पर घूमेगा। तो यहाँ पर अगर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो, तो पहले हम लोग करंट निकाल लेते हैं। तो ये घूम रहा है ओमेगा से, तो एक तरह से इसके कारण यहाँ पर कितना करंट फील होगा, बहुत तरह बताया गया, बिना करंट निकाले भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन करंट वाला से ही करिए, ठीक है। विदाउट करंट भी बताया गया है, करंट वाला भी बताया, तभी करंट करें तो करंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, D Q by time period, time period हो जाएगा टू पाई बाई ओमेगा, तो टू पाई और ओमेगा यहाँ पर चला आएगा। ओमेगा में क्यों किए, क्योंकि डाटा ओमेगा में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये वाला हो गया आई, तो डी क्यू के जगह पर पुट कर दीजिए two pi R D R into Q by pi R square by two pi. ये वाला हो गया डी क्यू और ये टू पाई और यहाँ पर ओमेगा है, इतना ही होगा। ये आप समझ रहे होंगे, क्लास में बता दिया गया है ये सब। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, Q omega by pi R square, Q omega by pi R square, और ये बचा रह गया आर डी आर। तो एक तरह से आई हो गया। अब यहाँ पर आई बह रहा है तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना हो जाएगा, म्यू नॉट आई, तो आई के जगह पर इसको पुट कर दीजिएगा Q omega by pi R square R D R, तो म्यू नॉट आई ये वाला बाई टू आर, ये ठीक है। तो ये इतना मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर होगा इसके कारण, और पूरे के कारण करना है तो इंटीग्रेट कर दीजिएगा जीरो से लेकर करके कैपिटल आर तक, तो यही वाला बी हो जाएगा सेंटर पर। तो यहाँ से कितना हो जाएगा देख लीजिए, आप कांस्टेंट को सबको बाहर फेंक दीजिए, तो Q omega mu naught by ये वाला नीचे आएगा तो कितना हो जाएगा, आर से आर देखिए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, तीन यहाँ हो गया और ये वाला इतना हो गया टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और तो यहाँ कुछ बचा ही नहीं, डी आर बचा था, डी आर का इंटीग्रेशन हो जाएगा आर, इसको पुट करिएगा तो यहाँ पर आ जाएगा आर, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो Q omega mu naught by two pi R इतना हो जाएगा। तो सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो इतना होगा। तो आपको ग्राफ बनाना है, तो ये वाला हो गया बाई और आर के जगह पर होगा एक्स, तो y equal to one by x का ग्राफ बनेगा। Y equal to one by x का ग्राफ कौन है, ये वाला है, तो वही वाला हो जाएगा, तो डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आप समझ रहे होंगे। और ये तो हुआ कि सिंपल मेथड, एडवांस का बच्चा देखेगा वो बिना पेन उठाए इसको बना लेगा। कैसे, वो मन में सोचेगा, कोई मन में सोचेगा एडवांस वाला कि जो हम मेथड बताए हैं शॉर्टकट में, mu naught I by two R, तो वो सोचेगा कि ये वाला तो अभी रहने दो, और आई जो होता है वो Q omega by two pi होता है, तो ये भी कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट है। तो अब वो इससे सोचेगा तो वो देखेगा कि क्यू जो है वो लीनियरली वेरी कर रहा है और क्यू आई ये वाला है आर पर पावर माइनस वन, तो चूंकि वो लीनियरली वेरी कर रहा है तो ये वाला हो जाएगा टू बाई वन इंटू, इसको आर पर रख कर कर करके बी का वैल्यू कैलकुलेट कर लेगा, ठीक है। तो आर पर रख कर करके बी का वैल्यू कैलकुलेट कर लेगा तो हो जाएगा क्यू म्यू नॉट आई, तो आई का वैल्यू हो जाएगा Q omega by two pi अब बटा टू are, ऐसे करके वो, वो लिखेगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो उस ढंग से करेगा Q mu naught Q omega बटा टू पाई आर, वही आया होगा mu naught Q omega by two pi R. तो ये तो मन में ही कर लेगा वो, उतना करेगा थोड़ी, वो तो मन में सोचेगा कर लेगा। तो एडवांस वाला बच्चा वैसे भी बिना पेन चलाए बना सकता है, एज यूजुअली ऐसे डील होगा, ठीक है। करंट निकालना ज़रूरत नहीं था, ज़रूरी नहीं था, ये भी आपको पता था, तो बिना करंट के भी आप कर सकते थे कि मैग्नेटिक फील्ड होगा कितना, तो करंट को नहीं केवल क्यू को घुमा दीजिए, तो उसके हिसाब से डील, दोनों एक के हैं, ठीक है, बस सोचने का नज़रिया अलग-अलग है। तो इस पर कुछ था नहीं, ये क्लास में करवा दिया गया। इस पर मैग्नेटिक मोमेंट भी पूछ सकता था जी, तो मैग्नेटिक, अच्छा मैग्नेटिक मोमेंट और आर में ग्राफ पूछता तो कैसे होता बताओ तो, तो वो भी इंटीग्रेशन से निकल सकता था, लेकिन मैग्नेटिक मोमेंट में बताया जाता है एम बाई एल बराबर होगा क्यू बाई टू एम के, तो यहाँ होगा क्यू बाई टू एम और एल को इधर कर देंगे तो वो बराबर हो जाएगा आई इंटू ओमेगा के, और आई हो जाता कितना M R square by two into omega, समझ रहे होंगे। तो ये वाला हो गया, तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, तो मैग्नेटिक मोमेंट कितना हो जाता Q R square omega by four हो जाता। तो अगर ग्राफ बनाना था मैग्नेटिक मोमेंट और आर का, ठीक है, तो ये वाला बाई हो गया और इसके जगह पर एक्स हो गया, तो इसका मतलब ग्राफ ऐसे बनता। तो आर अगर निगेटिव नहीं भी लेना है तो ग्राफ ऐसे टाइप का बनता, ठीक है। तो इसमें कुछ है नहीं, देख रहे होंगे आप। तो ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि पूछ सकता था, ठीक है। तो ये बहुत समझाए हम, इसलिए नहीं कि क्लास में इसको करवाए हुए हैं, वो तो चूंकि बना रहे हैं इसलिए दोबारा यहाँ पर बना दिए। MEDICAL वाले इसको रट भी जा सकते हो कि कोई डिस्क को घुमा देगा एक्सिस से तो इतना हो जाएगा। दिया हुआ है कि this question has statement 1 and statement 2. Of the four choices given after the statements, choose the one that best describes the two statements. सब आप जान रहे हैं कैसे करता है, ये असर्शन रीजन टाइप का हो गया, ठीक है। An insulating solid sphere of radius R, देखो इंसुलेटिंग है तो चार्ज अंदर में रहेगा। अगर वही बोल देता क्या कि कंडक्टिंग, तो वो बोलता सॉलिड लेकिन चार्ज रहता हॉलो टाइप का, ये समझ रहे होगे तुम। तो an insulating solid sphere of radius R has a uniformly Positive charge density rho. As a result of this uniform charge distribution, there is a finite value of electric potential at the center of the sphere. वो तो ऑब्वियस बात है कि three V naught by two होगा। At the surface of the sphere, ये भी सही बात है। And at a point outside the sphere, ये भी सच बात है। The electric potential at infinity is zero, ये नहीं भी देता तो हम लोग क्या मानते, जीरो ही मानते। और अगर इन्फिनिटी पर कुछ दे देता है तो कैसे वेरिएशन होता है, ये भी क्लास में बताए हैं। करा कि when a charge Q is taken from the centre to the surface of the sphere, its potential energy changes by this. ठीक है, तो, तो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कर रहा है तो ये बराबर हो जाएगा कितना, Q जिसको मूव कराइएगा, V final minus V initial, यही वाला हो जाएगा। तो मूव किसको करवाए हैं आप, Q को मूव करवाए, तो यहाँ हो गया Q। अब V final, तो फाइनल कितना है, तो वहाँ पर सरफेस पर पोटेंशियल होगा कितना, V naught, और कहाँ से बोल रहा है, सेंटर से सरफेस ना ले गया है जी, तो सरफेस पर इतना होगा और सेंटर पर हो जाता है इतना, तो ये बराबर हो गया minus Q V naught by two. इसका मतलब क्या हो गया कि पोटेंशियल एनर्जी घाटा होगा इतना से। ठीक है, इसको रो के टर्म में लिखना है, लिखिए, तो हो गया माइनस क्यू बाई टू और भी का वैल्यू हो गया के, के का जगह पर लिख देंगे one by four pi epsilon naught. ठीक है, तो के क्यू, तो क्यू हो जाएगा फोर बटा three pi R Q, R ना दिया है रेडियस, हाँ, तो फोर बटा three pi R Q into rho, तो K Q by R, surface पर माने हैं ना we not, तो आर का जगह पर ये वाला हो गया, इसी को डील कर लीजिएगा, तो फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, आर से आर स्क्वायर हो गया, तो यहाँ से कितना आ गया देख लीजिए, माइनस, माइनस तो बता रहा है कि डिक्रीज कर रहा है, माइनस हो गया Q R square rho naught rho, तो Q R square rho divided by three epsilon naught और टू है, तो यहाँ से हो गया सिक्स एप्सिलॉन नॉट, तो मतलब इतना से डिक्रीज करेगा। तो चेंजेज बोला है तो प्लस माइनस का बात तो नहीं किया है, तो हम लोग डायरेक्ट बोलेंगे। तो दिया हुआ है रो क्यू दिस, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो गलत है, ये वाला होगा, ये आप समझ रहे होंगे। ठीक है, तो स्टेटमेंट वन क्या हो गया, गलत हो गया। स्टेटमेंट टू क्या है, the electric field, the statement one गलत हो गया, तो एक के गो स्टेटमेंट वन is false, स्टेटमेंट वन और कहीं है ही नहीं फॉल्स, तो यही वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन चलो देख लेते हैं statement two, the electric field at a distance R, R less than R माने इनसाइड पॉइंट के बारे में बात कर रहा है, from the centre of the sphere is rho by three epsilon naught into R, तो डायरेक्ट याद ही रहता है। तो स्टेटमेंट वन ट्रू हो, सॉरी फॉल्स हो गया, स्टेटमेंट टू क्या हो गया, ट्रू हो गया, तो बी वाला होगा, ठीक है। तो ये आप जान रहे होंगे, चार्ज को मूव करवाया है तो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कितना होगा, या वर्क डन बोलो, जो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज बोले मैंने एक तरह से वर्क डन बोल दिए, तो Q into V final minus V, तो सरफेस पर अगर we note मानते हो तो सेंटर पर three V naught by two हो गया, तो इतना हो गया। आइए सरफेस वाला पोटेंशियल है, सरफेस वाला पोटेंशियल को खोल दिए, चला है, समझ आ रहा है कि नहीं? तो ऐसे ही डील करेंगे, ठीक है। दिया हुआ है कि in uniformly charge sphere of total charge Q and radius R, the electric field E is plotted as a function of distance from the center. The graph which would correspond to the above will be. अच्छा एक चीज देखना, दिया है यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर, क्या बोला है, होलो है या सॉलिड है, नहीं बोला है। तो जब तक नहीं बोलता है हम लोग क्या मानते हैं, सॉलिड स्फीयर मानते हैं, चाहे वो मैकेनिक्स हो चाहे इलेक्ट्रोस्टैटिक हो, जब तक नहीं बोलता है सॉलिड स्फीयर मानते हैं और नॉन कंडक्टिंग मानते हैं, ठीक है। तो सॉलिड स्फीयर है तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं, तो क्लास में ही एकदम डायरेक्ट रटवा दिया जाता है क्या कि अंदर में रहेगा तो rho by three epsilon naught into R होगा। तो पहले क्या होगा कि सेंटर से जब चलिएगा तो लीनियरली है जो कि बढ़ेगा, और उसका जैसे बाहर निकलेगा तो वन बाई are square थी ये, तो, तो ये वाला होगा। इसमें कुछ बताना ही नहीं, इसमें कुछ नहीं बताना, ठीक है। दिया हुआ है two identical charge spheres suspended from a common point by two massless strings of length L are initially a distance D, ठीक है, apart because of their mutual repulsion. मैंने दो गो को क्या किया था कि कॉमन से ऐसे आप लटका दिए थे, तो म्यूचुअल रिपल्सन के कारण से ये ऐसे हो जाएगा, तो स्ट्रिंग एक तरह से ऐसे बन जाएगा, ठीक है। इसके बीच में दूरी दे दिया है डी। करा the charge begins to leak from both the spheres at a constant rate. As a result the charges approach each other with a velocity v, then as a function of distance x between them, ठीक है, v का बताना है। तो ये समझ में आ रहा है कि ये पीथ बॉल प्रॉब्लम हो गया। तो पीथ बॉल प्रॉब्लम वाला में क्या होता है कि जैसे ही रखिएगा, आई बोल रहा है क्या कि म्यूचुअल चार्ज के कारण क्या किया, रिपेल किया, ठीक है। तो यहाँ पर किसी टाइम में इस पर चार्ज क्यू होगा, इस पर चार्ज क्यू होगा, और ये वाला एंगल कितना होगा, थीटा होगा, ठीक है। हम लोग पढ़ते हैं पिथबॉल वाला प्रॉब्लम में देगा कुछ भी, लेकिन हम लोग पढ़, पढ़ यही ना पढ़ते हैं जी कि यहाँ से क्या कर गया है, थीटा कर गया है इस डायरेक्शन में। तो आपको रिलेशन निकालना है भी और एक्स के बीच में, ये आपको बोल रहा है। तो किसी समय में आप मान लीजिए कि इसके बीच में दूरी कितना होगा, एक्स होगा। शुरू में दूरी डी था, लेकिन जैसे जैसे लीक हो रहा है तो क्या होगा कि रिपल्सन कम होगा, तो रिपल्सन कम होगा तो ये ऐसे आएगा, ये आप समझ रहे होंगे। तो पीथ बॉल प्रॉब्लम को कोई भी चीज़ दे तो हम लोग डायरेक्ट बढ़ते हैं कहाँ से, तो tan theta का value F electrostatic by M G, direct result रटवा दिया जाता है कि यहीं से प्रोसीड करना, ठीक है। तो हम लोगों को क्या है, भी और एक्स में रिले-, रिलेशन चाहिए, तो भी और एक्स में रिलेशन चाहिए तो इसका मतलब एक्स और इसके डिफरेंशिएशन वाले में रिलेशन चाहिए, तो tan theta को हम लोग क्या कर देंगे। अच्छा एक चीज़ और डाटा दिया हुआ है देखिए कि d बहुत छोटा है L से, तो शुरू में ही क्या था कि ये वाला कम था, तो, तो जब लीक होगा तो घटेगा तो ये और कम होगा, तो ये श्योर शॉट हम लोग हो गए कि x जो है वो बहुत कम है। जब x बहुत कम होगा तो थीटा बहुत कम होगा, और थीटा जब बहुत कम होगा तो tan theta बन जाएगा साइन थीटा, साइन थीटा से आसानी क्या होगा कि इतना बटा इतना हो जाएगा, तो tan theta convert हो जाएगा किसमें, साइन थीटा में, और साइन थीटा कितना हो जाएगा this by this, तो ये हो जाएगा एक्स बाई टू एल, ये बराबर होगा एफ इलेक्ट्रोस्टैटिक तक के क्यू वन क्यू टू इतना by R square X square by M G, ठीक है। कुछ है नहीं इसमें, चार्ज था, क्या हुआ कि शुरू में डी दूरी था, जब लीक करने लगा तो ये इधर आएगा, जैसे ही इधर आएगा तो हमको क्या है रिलेशन सेटअप करना है कि इसके इधर आने के रेट मतलब D X by D T और एक्स में है जो कि रिलेशन सेटअप करना है, ठीक है। तो चूंकि पीथ बॉल प्रॉब्लम है तो tan theta F electrostatic by M G ये कहाँ से आता है, तो वो पहले ही बता दिया था कि एफ इलेक्ट्रोस्टैटिक इधर एम जी इधर, तो इसको कंपोनेंट में तोड़िए, टी को रेशियो लीजिए, उतना करना नहीं, डायरेक्ट रिजल्ट याद रखना है जी। इसका देख रहे होंगे, देख रहे होंगे तीन चार बार यूज अभी तक में ही हो चुका है, ठीक है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। तो इसको हम लोग क्या किए, चूंकि हमको थीटा का जरूरत नहीं, हमको एक्स का जरूरत है, तो थीटा को हर हालत में एक्स की तरफ फेंकना पड़ेगा। और ये भी दिया हुआ है कि ये बहुत छोटा है तो थीटा छोटा है, और जब थीटा छोटा है तो tan theta बन जाएगा साइन थीटा में, साइन थीटा किसके बराबर हो जाएगा, this by this, तो ये वाला कर दिए। तो चूंकि हमको प्रोपोर्शनल पूछ रहा है तो हमको कांस्टेंट से मतलब नहीं रखना है, तो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, बदल रहा है क्यू और एक्स ना बदल रहा है, तो यहाँ से पता चल गया होगा कि क्यू स्क्वायर प्रोपोर्शनल हो गया किसके, एक्स क्यू के, ठीक है। तो हमको भी को रिलेट करना है, तो इसको इधर फेंक दीजिए, तो इसको जैसे ही इधर फेंकिएगा तो हो जाएगा x proportional q to the power two by three के, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, तो ये d x by d t, तो ये हो गया भी, ये बराबर होगा, इसको करिए ना टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट, तो d x by d t हो जाएगा भी, ठीक है। हालांकि ये जो d x by d t है ना, इस दोनों के बीच का क्या देगा, भी अप्रोच देगा। किसके, किसके बारे में बात कर रहा है, approach each other with a velocity v, हाँ तो डायरेक्ट भी ये दे देगा, ठीक है। अरे एक्स इस दोनों के बीच का दूरी है, तो d x by d t इस दोनों के बीच के घटने का वाला कहानी होगा, तो d x by d t भी लिख दीजिएगा, ठीक है। और ये वाला किसके बराबर हो जाएगा, तो two by three q to the power minus one by three घटेगा into d q by d t, ये वाला प्रोपोर्शनलिटी में ही लिखिएगा। तो यहाँ से क्या हो गया, भी प्रोपोर्शनल है किसके, अच्छा ये बोल रहा है कि यहाँ समझिएगा दिया हुआ है, the charge begins to leak from both the spheres at a constant rate. इसका मतलब चार्ज के लीक होने का रेट कांस्टेंट है, इसका मतलब ये समझ में आ रहा होगा कि ये वाला जो है वो कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, हट गया, तो अब डायरेक्ट हो गया माइनस वन बाई थ्री। तो अगर चार्ज के रिस्पेक्ट में पूछता तो बोलते कि भी अप्रोच प्रोपोर्शनल है क्यू पर power minus one by three के, लेकिन वहाँ पर एक्स के रिस्पेक्ट में बोल रहा है तो क्यू को एक्स की तरफ फेंकिए, तो क्यू एक्स से ऐसे ना रिलेटेड है जी, तो यहाँ से हो गया प्रोपोर्शनल, तो क्यू पर पावर, इसको हम ऐसे कर देते हैं, देखिए ना, क्यू पर पावर वन बाई थ्री पर पावर माइनस वन, तो क्यू पर पावर वन बाई थ्री इसको इधर करिएगा तो हो जाएगा एक्स पर पावर वन बाई टू, तो यहाँ एक्स पर पावर वन बाई टू करिएगा तो वन बाई टू ये होगा, तो एक्स पर पावर माइनस वन बाई टू हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, तब भी प्रोपोर्शनल हो गया इसके, ठीक है। कुछ नहीं करना है, पीथ बॉल वाला प्रॉब्लम है ये वाला तो आप एकदम डायरेक्ट लिखते हैं, अब बच्चा इसको भी करके करेगा तो वो लंबी हो जाएगा, तो ये आप लिख दिए, आपको इसमें रिलेशन चाहिए, ठीक है। इधर वाला में मैंने थीटा को गायब करना है, थीटा के बारे में कुछ नहीं चर्चा किया वो, तो थीटा को गायब करना है तो इतना बटा इतना होता, लेकिन एक डाटा दिया है कि बहुत कम है, तो थीटा बहुत कम है, थीटा बहुत कम है तो टेन थीटा हो जाएगा साइन थीटा, साइन थीटा हो जाएगा इतना बटा इतना, तो ये एक्स है तो एक्स बाई टू है, यहाँ से कर गए। और चूंकि हमको ये दिया हुआ है कि वेलोसिटी ऑफ अप्रोच का रिलेशन लाना है, तो d x by d t यही वाला वेलोसिटी ऑफ अप्रोच हो जाएगा। तो d x by d t अगर हमको करना था तो कांस्टेंट को तो गायब कर दिए क्योंकि प्रोपोर्शनल दे रहा है, तो d x by d t के लिए एक्स को एक तरफ कर दिए, उसको डिफ्रेंशिएट कर दिए। बोल रहा है कि लीक होने का रेट कांस्टेंट है, तो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, प्रोपोर्शनलिटी में डायरेक्ट हट गया, तो यहाँ पर आ गया। अगर चार्ज के रिस्पेक्ट में रिलेशन पूछता भी के तो, तो यही वाला आंसर हो जाता, देखिए यहाँ तब भी प्रोपोर्शनल है चार्ज पर पावर इतना का, तो ये वाला हो जाता, लेकिन आपको चार्ज पर नहीं दिया है, उसके बीच का गैप का दिया है, तो ये वाला होगा, ठीक है। तो ये आप समझ रहे होंगे।
दिया हुआ है the electrostatic potential inside a charge spherical ball is given by phi का वैल्यू इतना दिया हुआ है, ठीक है, where R is the distance from the centre, A B constant है, ठीक है, then the charge density inside the ball is. तो देखो हम लोग क्या होता है कि स्फीयर वाला में इंटेंसिटी तो जानते ही हैं, ठीक है, तो इंटेंसिटी का हम लोग फॉर्मूला कितना होता है, rho by three epsilon naught into R, और इधर से निकालोगे तो कितना हो जाएगा, तो ई का वैल्यू किसके बराबर होगा, minus D phi by D R, R पर डिपेंड कर रहा है, यहाँ फाई है जो कि क्या है दिया हुआ है पोटेंशियल, ये समझ में आ रहा होगा। तो इसीलिए हम लोग लिखते हैं minus D V by D R या माइनस डाउ we by डाउ आर, लेकिन यहाँ पर भी को फाई से रिप्रेजेंट किया तो ये कर दिए। तो ई के जगह सॉरी फाई के जगह पर आप पुट कर दीजिए, कितना दिया हुआ है A R square plus B by D R, ठीक है, तो इसको कर दिया तो माइनस तो बाहर हो गया, तो ये वाला हो जाएगा ए और यहाँ पर हो जाएगा टू आर प्लस जीरो, तो ये किसके बराबर हो जाएगा माइनस टू ए आर। तो इधर से हम लोग कैलकुलेट किए, सॉरी इधर से हम लोग कैलकुलेट किए तो ई का वैल्यू इतना आया, हम लोग पढ़े हैं क्या, तो ई का वैल्यू किसके बराबर होता है, तो सॉलिड स्फीयर में होता है E by three rho by three epsilon naught into R, ठीक है, इससे ये कैंसिल हो गया, तो आपको रो पूछ रहा है तो इसको इधर कर दीजिएगा तो हो जाएगा minus six epsilon naught A, यही वाला हो जाएगा, हमको तो नहीं लग रहा कोई दिक्कत है, तो minus six epsilon naught by A, तो ये वाला हो गया, ठीक है। और भी तरीका है करने का कि ये तो हो गया कि ई वाला में चूंकि हमको याद रहता है तो डायरेक्ट ऐसा कर दिए अंदर वाले पॉइंट के लिए। और भी तरीका है कि आप फाई से ही करिए, तो फाई का माने पोटेंशियल का वैल्यू कितना दिया हुआ है, A R square plus B दिया हुआ है। हम लोग कितना पढ़ते हैं, तो हम लोग पढ़ते हैं K Q by two R Q into three R square minus R square, ये वाला हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो आर स्क्वायर के बगल में ए है इधर, आ इधर आर स्क्वायर के बगल में कितना हो जाएगा, तो इतना होगा ना, अरे इतना मल्टीप्लाई करिएगा तो माइनस इतना हो जाएगा आर स्क्वायर के बगल में, तो हो जाएगा minus K Q by two R Q. तो ए के बगल में इतना, आर स्क्वायर के बगल में इतना है, तो यहाँ आर स्क्वायर के बगल में इतना था तो इसको लिख दिए। और बी का वैल्यू पूछता, देखो इस मेथड से बी का वैल्यू तुम नहीं निकाल सकते थे, लेकिन इधर से निकल जाएगा। तो बी कांस्टेंट है तो इधर कांस्टेंट में कितना हो जाएगा, तो के क्यू आई ये वाला यहाँ से कैंसिल होगा, तो थ्री और आर स्क्वायर का आर, तो यहाँ पर हो जाएगा three K Q by two R, इतना हो जाएगा। ये तुम समझ रहे होगे। तो यहाँ से भी कैलकुलेट किया जा सकता है ए का वैल्यू, तो ए का वैल्यू हो गया minus one by four pi epsilon naught, और क्यू दिया हुआ है तो क्यू हो गया फोर बटा थ्री पाई R cube into rho by two R cube, ऐसे करके दिया हुआ, ठीक है। तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया, तो यहाँ से ए का वैल्यू जो आ गया वो बराबर होगा rho by six epsilon naught minus में, तो रो का वैल्यू हो गया minus six epsilon naught A. तो इधर से भी करके देखे तो यही वाला आ गया, ठीक है। इसमें कुछ है नहीं, आपको फाई का वैल्यू दिया हुआ, मैंने पोटेंशियल का वैल्यू दिया हुआ है, और तब बोल रहा है चार्ज डेंसिटी। तो चूंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला छोटा ना होता है, rho by three epsilon naught into R, तो हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड का निकाल दिए, उसको rho by three epsilon naught into R के बराबर कर दिया, चला आया। लेकिन अगर उधर से नहीं करना है तो क्या है कि पोटेंशियल का फॉर्मूला आप ये जानते हैं दिया हुआ है, और पोटेंशियल का फॉर्मूला आप ये जानते हैं, तो इसको क्या कर दिया, कंपेयर कर दिए। तो कैसे कंपेयर किया गया, तो आर स्क्वायर के बगल में इतना है, यहाँ पर इसको खोलिएगा तो इतना इंटू इतना माइनस इतना इंटू इतना होगा, तो आर स्क्वायर के बगल में इतना हो जाएगा। और बी हो सकता है कि बी के बारे में भी पूछ सकता था, तो बी के बारे में पूछता था देख सकते थे, या ए बाई बी का रेशियो मान लिया पूछ देता तो रेशियो लेते, तो यहाँ देखते थे के क्यू कट जाता, आर वाला से देख लेते, जो भी होता, ठीक है। तो एक चीज़ और समझिएगा, आपको चूंकि रो पूछा है तो आसान हो गया आपको, क्योंकि इधर से ही बन गया, इधर से भी बन गया। अगर जो बी का वैल्यू पूछता तब तो इधर से कोई उपाय ही नहीं, क्योंकि इधर से तो करने पर बी वाला टर्म ही है जो कि उड़ जाता है, ठीक है। तो बी वाले टर्म से अगर खेल खेलना रहता तो आप इधर से नहीं चल सकते थे, क्योंकि वो तो बी को गायब करता है, तब तो आपको इधर से ही चलना पड़ता, ठीक है। इस ढंग का बहुत सारा हम लोग करते हैं, आ, प्रोजेक्टाइल मोशन में भी करते हैं कि वो एक इक्वेशन देता है और आप एक इक्वेशन जानते हैं, उसमें क्या कर लेते हैं, कंपेयर कर लेते हैं। बाई के आगे वन हम लोग याद करते हैं, तो यहाँ बाई के आगे कुछ दे भी देता है तो उधर फेंक करके बाई के आगे वन कर लिए, तो यहाँ भी बाई के आगे वन, यहाँ भी बाई के आगे वन, ये कर लिए। उसके बाद बाकी टर्म को कंपेयर करके निकाल देते हैं। तो प्रोजेक्टाइल मोशन में भी हम लोग करते हैं, यहाँ भी वैसे किया, वो जो देगा और जो तुम जानते हो फॉर्मूला से, इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों को लिख करके कंपेयर कर दो। जब इक्वेशन में देगा तो, और जब डाटा में देता है कि इतना है तो हम लोग क्या करते हैं कि जिसका डाटा दिया उसको कैलकुलेट करते हैं, बराबर करते हैं, चल आता है। तो ये सब कॉमन टाइप है। दिया हुआ two identical charge spheres are suspended by strings of equal lengths, the strings makes an angle of 30 degree with each other. समझ गए होगे, फिर से ये पिथ बॉल वाला प्रॉब्लम हो गया। When suspended in a liquid of density 0.8 gram per centimeter cube, the angle remains the same. अच्छा, पहले था 30 डिग्री एंगल, फिर उस सिस्टम को लिक्विड में डुबा दिया तो कह रहा है एंगल सेम ही है, ठीक है। बोल रहा है कि if density of material of the sphere is 1.6 gram per centimetre cube, the dielectric constant of the liquid is. तो पिथ बॉल वाला प्रॉब्लम है, दिमाग नहीं लगाना है। टेन थीटा तो ये बराबर हो जाएगा F electrostatic by M G के, ठीक है। तो टेन थर्टी डिग्री दिया हुआ F electrostatic by M G हो जाएगा, क्योंकि चार्ज उर्ज नहीं दिया तो इसको नहीं खोल रहे हैं, ठीक है। और मास भी नहीं दिया है, स्फीयर का, तो इसको भी नहीं खोल रहे हैं, इसको ऐसे रहने दे रहे हैं। फिर बोल रहा है कि जब इसको लिक्विड में डुबा देगा, देखो जैसे ही लिक्विड में डुबाएगा तो लिक्विड का आपको क्या किया, डेंसिटी दे दिया है, तो ये तो समझ गए होंगे कि जी चेंज हो जाएगा, जी के जगह पर जी इफेक्टिव हो जाएगा। और चूंकि डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के बारे में पूछ रहा है, इसका मतलब लिक्विड में डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट माने लिक्विड के डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के तरफ भी सोचना है, तब कह रहा है कि एंगल उतना ही रह जा रहा था, पहला बार में इतना था, बाद बार वाले में एंगल पहले 30 डिग्री था, तो अभी भी 30 ही डिग्री है, ये बराबर होगा किसके, तो अब जो फोर्स लगेगा वो तो होगा F electrostatic by dielectric constant, क्योंकि मीडियम में डाल दिए हैं, और एम जी वाला में क्या हो जाएगा, एम और जी के जगह पर जी इफेक्टिव हो जाएगा, जी इफेक्टिव होता है G into one minus sigma by rho. इस ढंग का आप जान देख चुके होंगे पहले ही जी कि पहले क्या था कि दो गो ऐसे लटका हुआ था और यहाँ पे एंगल थीटा था, ठीक है। अब क्या कर दिए हैं आप कि लिक्विड में आप है जो कि डाल दिए, तब प्रोसेस तक कह रहा है कि थीटा बदला नहीं है, तो जब आप लिक्विड में डाल दीजिएगा और थीटा नहीं बदला तो, तो फिर से पिथ बॉल वाला में ही लिखेंगे। लेकिन इस समय अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स था जो कि एफ था, तो लिक्विड के कारण अब F electrostatic by dielectric constant, यहाँ के करिए या एप्सिलॉन आर करिए, जो भी करिए, बात एक के है, ठीक है। और चूंकि लिक्विड में किसी को डाल देते हैं तो जी के जगह पर जी इफेक्टिव हो जाता है, तो एम और जी के जगह पर हो जाएगा जी इफेक्टिव, तो जी इफेक्टिव होता है G into one minus sigma by rho. इसको फिजिकली देखना चाहते हैं तो आप ऐसे सोच सकते हैं कि यहाँ पर एफ इलेक्ट्रोस्टैटिक इधर लग रहा था और एम जी इधर लग रहा था, ठीक है। जब लिक्विड में आप डाल दीजिएगा तो क्या होगा कि ये वाला उस पर जो फोर्स लगाता था वो घटेगा, तो इधर वाला फोर्स घटेगा, और एम जी जो लग रहा था तो अब चूंकि बॉयंसी भी लगेगा जी, तो एम जी और बॉयंसी का जो रिजल्टेंट होगा एम इंटू जी इफेक्टिव, ये भी घटेगा, तो ये घटा तो इसको इधर आना चाहिए। ये बात समझ में आ रहा होगा। ये देखो ये वाला जो है इधर इस पर इधर फोर्स लगता है, इधर फोर्स लगता है, तो कुछ एंगल है जो इस दोनों का रिजल्टेंट होता है उसके अपोजिट स्ट्रिंग होता होगा। अब ये वाला कमेगा तो ये वाला कमेगा तो इसको इधर आना चाहिए, लेकिन ये भी कम जा रहा है, तो क्या हो गया कि इसके कम होने से इधर जाएगा और इसके कम होने से इधर जाएगा। वो बोल रहा है बराबर है, इसका मतलब क्या हो गया कि फिजिकली आपको पता चल ना रहा है कि इसके कम होने से इधर होना चाहिए था और इसके कम होने से इधर होना चाहिए था, तो जितना पहले एंगल है उतना एंगल भी रह सकता है। हो सकता है कि ज़्यादा हो जाता, हो सकता है कि कम हो जाता, लेकिन बराबर भी रह सकता है। ये आप समझ में आ गया होगा आपको।
तो ये डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं था, सीधे आप क्या करते हैं tan theta F electrostatic by M G liquid में डालिएगा, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट दिया तो ये वाला तो चेंज होगा ही, साथ ही साथ ये भी चेंज हो जाएगा। अब बोल रहा है क्या कि थीटा है जो कि सेम है, तो देखो थीटा का यूज भी नहीं हुआ, चूंकि ये सेम है तो, तो ये दोनों बराबर हम लोग करेंगे, ठीक है। या रेशियो ले लो ना, यहाँ पे वन हो जाएगा और यहाँ रेशियो लिखेंगे तो देखो लिख देते हैं, इसे कैंसिल हो सकता था, तो F electrostatic by M G, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऐसे डायरेक्ट भी कैंसिल कर सकते हैं लेकिन हम लिख दे रहे हैं एफ इलेक्ट्रोस्टैटिक बाई ये वाला यहाँ पर आएगा तो कितना हो जाएगा एम जी एप्सिलॉन आर, ठीक है। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, नीचे वाले में ही रहेगा one minus sigma by rho, ठीक है। तो इससे ये कैंसिल हो गया, इससे ये कैंसिल हो गया। तो अब क्या करिएगा, इसको पूरे को ऊपर लेकर के चल जाइएगा आप, ठीक है। तो वन का वैल्यू हो जाएगा epsilon R into one minus sigma, sigma liquid वाला होता है, तो ये हो गया zero point eight gram per centimetre cube, और ये हो गया one point six gram per centimetre, सब कैंसिल हो गया, तो ये वाला ऐसा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए ये वन बाई टू हो गया, तो ये वाला कितना हो गया वन बाई टू, इसको इधर फेंकिएगा टू हो जाएगा, तो एप्सिलॉन आर का वैल्यू टू होगा। ये बहुत आसान प्रॉब्लम था, ये इतना करना नहीं है, हम जानते हैं पीथ बॉल प्रॉब्लम है ये वाला, कुछ चेंजिंग करे उसके हिसाब से लिखो। अब मान लो कि बोलता कि बाद में एंगल सिक्सटी डिग्री हो गया, तो यहाँ थर्टी डिग्री पुटते हैं, पुट करते हैं, यहाँ सिक्सटी डिग्री पुट करते हैं, रेशियो लेते हैं, उसका डील करते, ठीक है। तो कोई भी प्रॉब्लम होता तो ऐसे ही प्रोसीड करते हैं, ठीक है। ओके।